बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जिते जिते बि असां सभिनी खे ॾिसण वारा आहिनि, सभिनी में पहिरीं त रमज़ानुल मुबारक जी उन्हनि सभिनी खे मुबारक हुजे। अॼु उहा तारीख़, उहो ॾींहुं, शहादत जो ॾींहुं, एकवीह रमज़ान। अॼु जी तारीख़, अॼु जे ॾींहं ते असांजो मौलाए काइनात मौला मुश्किल अली कुशा हज़रत अली अल मुर्तज़ा बिन अबू तालिब बिन अब्दुल मुत्तलिब बिन हाशिम दीन जे राह में शहादत माणी। उहो मौला जंहिं काबता शरीफ़ में पंहिंजी अख खोली, यानी अलाह जे घर में पंहिंजी अख खोली। उहा पाक हस्ती जंहिंजे लाइ पाण सॻोरनि फरमायो त आउं आउं इल्म जो शहर आहियाँ ऐं अली उनजो दरवाज़ो। सहाबनि जे लॾे में काइनात काइनात जे पालणहार उन्हनि जो हथु बुलंद कंदे मथे कंदे पाण सॻोरनि फरमायो, मन कुंतु मौला, मन कुंतु मौला फ़हाज़ा अली मौला, जंहिंजो आउं मौला आहियाँ तंहिंजो अली मौला आहे, जंहिंजो आउं मौला आहियाँ उनजो अली मौला आहे। जंहिं दीन जे लाइ पंहिंजो घर, पंहिंजा ॿार, पंहिंजी कुल काइनात दीन जे राह में लुटाए छॾी। उहो मौला, उहो मौला जंहिं ख़ैबर जे दरवाज़े, जंहिं ख़ैबर जे दरवाज़े ते हिक ई वार में, हिक ई धक में ॿ अध करे छॾियो, उहो मुंहिंजो मौला अली मुर्तज़ा।
शहादत बासादत, शहादत बासादत, पाक ज़ात, पाक हस्ती, पाक नालो। घणियूं ॻाल्हियूं, घणा किस्सा, घणियूं रिवायतूं ऐं घणियूं ई हदीसूं जिन खे असां पढ़ियो बि, ॿुधो बि, सम्झण जी कोशिश बि कंदा रहंदा आहियूं ऐं अॻियाँ बि कंदा रहंदासीं ऐं अॻियाँ बि चाहींदासीं त असां उन ते वध खां वध अमल कयूं। पर उन खे ॼाण ॾियण लाइ असांजे हिन घर में, असांजे हिन ड्राइंग रूम में असां जेको मधु कयो आहे मानवारी शख़्सियत मुफ़्ती शहरियार सर, शहरियार दाऊद साहब खे, जंहिंखे असां welcome कंदासीं। अस्सलाम वालेकुम सर, कीअं आहियो तव्हां?
वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाह। अल्हम्दुलिल्लाह, ऐं कीअं आहियो? ठीक है माशा।
अल्हम्दुलिल्लाह। जॾहिं ॻाल्हि हले अलीअ जी त मोहम्मद जी ॻाल्हि, मोहम्मद जो ज़िक्र, उन जी नात ख़्वानी न थिए, इहो थी नथो सघे। सो असां पंहिंजे प्रोग्राम में असांजी ॾाढी प्यारी सुठी दोस्त, सुठी नात ख़्वां, उन खे बि दावत ॾिनी आहे, निदा ज़ैदी, जंहिंखे बि असां welcome था कयूं। अस्सलाम वालेकुम निदा, कीअं आहियो तव्हां?
वालेकुम अस्सलाम, अल्लाह का शुक्र है।
सो असांजे हिन प्रोग्राम में तव्हांखे welcome था कयूं ऐं असां स्टार्ट या ईअं चऊं त सर खे चवंदासीं त सर अॼु जो ॾींहुं, उन ॾींहं जे हवाले सां उन ते थोरी रोशनी विझो।
बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मद व अला आलिहि व अस्हाबिहि व बारिक वसल्लम। इक्कीस रमज़ानुल मुबारक तारीख़ इस्लाम का वो दिन है कि जिस दिन अल्लाह के हबीब, तबीबों के तबीब सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के ख़ासुल ख़ास दोस्त, रिश्तेदार, भाई, दामाद, बल्कि यूँ कहना चाहिए कि अक्स नबी हज़रत मौला अली मुश्किल कुशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु व करम अल्लाह वजहुल करीम का यौम शहादत है।
बेशक
और उन्नीसवें रमज़ानुल मुबारक को जब आप पर हमला हुआ, इब्ने मुलजिम बदबख्त ने आप पर जो ऐन नमाज की हालत में और इतना शदीद वार किया कि जिससे कि आपके सर अक़दस से लहू बह कर आपकी पूरी दाढ़ी मुबारक को सुर्ख कर गया।
अल्लाह अल्लाह
तो आपने फरमाया फ़ुज़तु बिरब्बिल काबा, कि बेशक आज मैं कामयाब हो गया कि मैंने जो कुछ किया ज़िंदगी भर, जो कुछ किया वो सारे का सारा अल्लाह अज़्ज़ा वजल ने कबूल फरमा लिया। और आपने अपनी शहादत से एक बात तो वाज़े कर दी कि फ़ौरन फरमाया कि देखो ये भागा जिसको पकड़ के लाए हो इब्ने मुलजिम को, इस पर उससे ज़्यादा जुल्म ना करना, उससे ज़्यादा इस पर अटैक ना करना कि जितना इसने मुझ पर किया है। आपके लिए जब आप ज़ख्मी हुए तो दूध का प्याला लाया गया, तो आपने फरमाया इसकी मुझसे ज़्यादा इसको ज़रूरत है, और उसको दूध का प्याला पिलाया अपने दुश्मन को। और जब उसने पी लिया तो एक चीज़ तो साबित हो गई कि वो रोज़े से नहीं था, क्योंकि रमज़ान मुबारक था तो वो रोज़े से नहीं था, मेरे मौला रोज़े से थे। दूसरी बात ये पता चली कि आपने बता दिया कि अगर मैं इसी वार से शहीद हो गया तो तुमने इसको भी, इसने चूँकि मुझ पर एक वार किया है तो तुमने भी इसको एक ही वार करना है, अगर तो ये मर जाता है तो ठीक, नहीं तो इसको छोड़ देना। यहाँ तक कि जब इसको रस्सियों से बांध रहे थे तो मौला अली मुश्किल कुशा फरमाते हैं देखो ख्याल करना, बहुत ज़्यादा सख्ती से इसको ना बांधना। मौला की रहीमी तो देखिए आप, फरमा रहे हैं कि देखो इसको बहुत ज़्यादा सख्ती से इसके हाथ ना बांधना कि इसको भेजा तकलीफ़ ना हो। ठीक है इसने अटैक किया है, लेकिन इंसाफ का तकाजा पूरा होना चाहिए। हज़रत बीबी उम्मुल मोमिनीन सैयदतुना आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से किसी ने पूछा कि बताइए कि सबसे ज़्यादा आपको क्या लगता है कि रसूलुल्लाह अलैहि वसल्लम को कौन पसंद है? तो फरमाया कि रसूलुल्लाह अलैहि वसल्लम को अपनी शहज़ादी फ़ातिमा ज़हरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा बहुत पसंद है। दुनिया में आखिरत में सबसे ज़्यादा आपको मोहब्बत, सबसे ज़्यादा प्यारी आपको सैयदतुना सैयदा कायनात बीबी फ़ातिमा ज़हरा है। पूछा फिर उसके बाद, फरमाया उसके बाद अली उल मुर्तज़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, क्योंकि मेरे हिसाब में, अम्मी आयशा फरमाती कि मेरे हिसाब में, मेरे इल्म के मुताबिक आप सबसे ज़्यादा मुत्तकी, सबसे ज़्यादा परहेज़गार, सबसे ज़्यादा रोज़े रखने वाले और सबसे ज़्यादा रातों को क़याम करने वाले हैं। रसूलुल्लाह अलैहि वसल्लम के बाद उनसे ज़्यादा इबादत गुजार मैंने किसी को नहीं पाया। ये अम्मी आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह अन्हा फरमा रही हैं।
रसूलुल्लाह अलैहिस्सलाम ने जिस तरह मौला अली मुश्किल कुशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हो की परवरिश की है, क्योंकि जब आप विलादत बासादत होती है मौला अली की, कहाँ होती है? काबतुल्लाह मुशर्रफ़ा के अंदर। यानी जो हस्ती, उसकी फजीलत का अंदाज़ा कौन लगा सकता है कि जो पैदा हुआ अल्लाह के घर में, काबतुल्लाह शरीफ में, जो शहीद हुआ अल्लाह के घर में, मस्जिद कुफ़ा के अंदर। तो ज़रा अंदाज़ा लगाइए कि इनकी फजीलत का अंदाज़ा कौन लगा सकता है। मेरे नबी अलैहिस्सलाम के बारे में फ़रमाते हैं कि अली को, यानी हज़रत अली फरमाते हैं कि मुझे इल्म ऐसे मिला है मेरे आका अलैहिस्सलाम से कि जैसे वो चिड़िया जाती है, एक दाना लेकर आती है और अपने बच्चे के मुंह में डालती है, तो फरमाया मुझे इस तरह अल्लाह अज़्ज़ा वजल मेरे हबीब अलैहिस्सलाम को इल्म अता फरमाता था और आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वो इल्म मुझे अता फरमाते थे। हज़रत अबू बकर सिद्दीक, हज़रत उमर फ़ारूक, उस्मान गनी, ये कहते थे हमें किसी चीज़ की फ़िक्र नहीं है कि कहीं कोई मसला दरपेश होता तो कहते हैं हम परेशान नहीं होते थे क्योंकि हमारे दरमियान अली मौजूद थे। और याद रखिए उमर फ़ारूक तो ये कहते थे रज़ी अल्लाह ताला अन्हो कि अगर अली ना होता तो मैं तो हलाक हो जाता। तो फिर उस्मान गनी रज़ी अल्लाह ताला अन्हो से लोगों ने पूछा कि अगर हमें आपकी बैत करने का हुक्म ना होता तो बताइए आप किसकी बैत करते? फरमाया कि मैं अली के हाथ पर बैत करता। ये वही अली हैं कि जिनको हैदर करार कहा जाता है।
हैदर करार,
करार क्या है? करार का मतलब क्या है हमें शायद मालूम नहीं अक्सरियत को। हैदर तो कहते हैं चलो जी शेर का, शेर को हैदर कहते हैं। करार यानी हम कहते हैं ना कोई शायर अशार पढ़ता है अपने, कहते हैं, हम कहते हैं मुकर्रर भाई मुकर्रर, यानी दोबारा तकरार करो इसकी। तकरार, तकरार मतलब पलट पलट कर आना और अटैक करने वाला। हज़रत हैदर करार अपने दुश्मनों पर इस तरह अटैक करते थे कि बस आते थे और उनके ऊपर हमला करते थे, आते थे। मरहब ने जब कहा था खैबर के मौके पर, कौन है जो अपनी बीवी को बेवा कराना चाहता है, कौन है जो अपने बच्चों को यतीम कराना चाहता है, ज़रा आए ना मेरे सामने। तो मौला अली मुश्किल कुशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु अपनी उठाते हैं ज़ुल्फ़िकार जो अल्लाह की तरफ से अता हुई है, और कहते हैं कि आ तुझे मैं बताता हूँ कि तू अनकरीब अपनी जो बीवी को बेवा करने वाला है, अनकरीब तो तेरे बच्चे यतीम होने वाले हैं। वो मनों टनों के हिसाब से लोहा पहन कर आता था, उसको यूं समझना आज के दौर में बुलेट प्रूफ होकर आता था कि मारे तो कहाँ मारे, उसने अपने आप को सारा लोहे से छुपाया हुआ होता था। लेकिन ये भी हैदर करार है, ये अल्लाह की तलवार है। ओहो, आते हैं, दौड़ते हुए आते हैं और ऐसा तलवार का वार करते हैं कि उसके खौज जो लोहे की टोपी उसने पहनी बीचों बीच काटते हुए ना सिर्फ उसके दो टुकड़े करते हैं मरहब के, बल्कि जिस घोड़े पे वो बैठा होता उसके भी दो टुकड़े करके दा, दाएं बाएं उसको फेंक देते हैं। ऐसा मौला को अल्लाह अज़्ज़ वजल ने ताकत से, शुजाअत से, अदालत से और इल्म से नवाजा था। मेरे आका ने फरमाया, एक मशहूर हदीस तो हम सुनते ही हैं ना कि अना मदीनतुल इल्म व अली बाबुहा, कि मैं इल्म का दरवाज़ा शहर हूँ और अली उसका दरवाज़ा है। फिर एक और हदीस आती है अना मदीनतुल हिकमत व अली बाबुहा, मैं हिकमत का शहर हूँ और हिकमत का दरवाज़ा कौन है? अली है। तुमने अगर आना है मेरे पास, आना पड़ेगा तुम्हें दरवाजे से, और वो दरवाज़ा है अली का। अली के बगैर नबी तक रसाई मुमकिन नहीं है, क्योंकि जब मौका आता है मवाख़ात मदीना का कि जब रसूलुल्लाह अलैहि वसल्लम ने मुहाजिरीन मक्का को मदीने के अंसारियों के साथ जब भाई भाई बनाया तो सबको भाई भाई बना दिया, तो हज़रत अली रह गए, तो रोने लगे, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्या कोई ऐसा नहीं है जो मेरा भाई बन सके? तो मेरे आका अलैहि सलाम फरमाया, अली क्या तू इस बात से खुश नहीं है कि तू मैं मेरा भाई बने, कि तू मेरे लिए बेमिस्ल ही हारून के जैसे हारून मूसा अलैहिस्सलाम के लिए था, लेकिन मेरे बाद कोई नबी नहीं है। तो ज़रा पता अंदाज़ा लगाएं कि हज़रत मौला अली मुश्किल कुशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हो कि जिनकी ज़ात गिरामी मुसलमानों के लिए सर चश्मा हिदायत है, आज हम अली से मोहब्बत का बड़ा दावा करते हैं, अली अली वाले हैं, हम सब कुछ हैं, लेकिन क्या अली जिसने अपने कातिल को भी प्यासा जानकर उसको पेश किया जाम, क्या हमारे अंदर इतना ज़र्फ है? क्या वो वक्त हम भूल गए जिहाद का कि जब एक काफिर के सीने पे बैठ गए थे आप और कबल इसके कि आप उसकी गर्दन अलग करते, उसने आपके चेहरे पे थूक दिया, आप फ़ौरन खड़े हो गए, फ़ौरन खड़े हो गए, कहने लगा अली तू खड़े क्यों हो गए, तुम तो मेरा भी सर कलम कर सकते थे। कहा कि मैं इसलिए खड़ा हो गया कि मैं तुझे अल्लाह की रज़ा के लिए कत्ल करना चाह रहा था, लेकिन जब तूने थूका तो मुझे गुस्सा आ गया, अब ये गुस्सा मेरे नफ्स की खातिर था, तो मुझे रसूलुल्लाह अलैहि वसल्लम याद आ गए। उन्होंने फरमाया मोमिन अपने नफ्स का ग़ुलाम नहीं होता, मोमिन अपने नफ्स का ग़ुलाम नहीं होता, तो मैंने इसलिए तुझे छोड़ दिया कि मैं तुझे अपने गुस्से की खातिर नहीं, अल्लाह की खातिर कत्ल करना चाहता था। जब ये बात सुनी वो कहता है ए अली मुझे कलमा पढ़ा, मैं तेरे दामन में दाखिल होना चाहता हूँ, इस्लाम के दाखिल। ज़रा अंदाज़ा लगाइए, ये किरदार है मौला अली मुश्किल कुशा का। आज हम अली अली करने वाले, हमारे किरदारों का क्या हाल है? ज़रा सा ट्रैफिक जाम हो जाए हम माँ बहनें कर देते हैं। रमज़ान का रोज़ा रख के हम ऐसा करते हैं कि जैसे हमने किसी के बाप पर एहसान कर दिया हो।
बखील हो जाते,
बखील, कंजूस, बद किरदार, बद ज़बान, न जाने क्या क्या कुछ हम बन जाते हैं और नाम लगाते हैं हम नारे हैदरी अली का। तो ये अली से मोहब्बत की निशानी है। अली से मोहब्बत की निशानी तो ये है कि जो उन्होंने अपने शहज़ादों को सिखाया, जो उन्होंने अपने मानने वालों को, मोहब्बत करने वालों मुहिब्बीन को सिखाया कि देखो गुस्सा हो अल-हुब्बु लिल्लाह वल बुग़्ज़ु लिल्लाह, अगर मोहब्बत हो तो अल्लाह के लिए, अगर दुश्मनी हो तो सिर्फ अल्लाह के लिए। ऐसा ना हो कि तुम अपने नफ्स के ग़ुलाम बन जाओ, शैतान तुम्हें फुटबॉल की तरह खेलता रहे और तुम फिर हमारा नाम बदनाम करते रहो।
माशाअल्लाह, एॾियूं सुठियूं ॻाल्हियूं। उहा मासूम हस्ती जंहिं पंहिंजो सभु कुझु लुटाए छॾियो, मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिन जो नियाणो, जिन खे छा न हासिल हो, जेके लफ़्ज़ कुछनि दस्तरखान विछिजी वञे, लफ़्ज़ कुछनि महलात अची वञनि, लफ़्ज़ कुछनि गाॾियूं बंगला दौलत हर शइ अलाह साईं उन्हनि खे ॾिनी, पर उन्हनि सभिनी खे ठुकराए सिर्फ़ अलाह जी राह में शहीद थियणु पसंदि कयो। कहिड़ो पीउ हूंदो उहो जंहिंखे इहा ख़बर हुजे, कहिड़ो नानो हूंदो उहो जंहिंखे इहा ख़बर हुजे त मुंहिंजा ॿचड़ा शहीद थियण वारा आहिनि। छा तव्हां उहे हूंदा? छा आउं उहा हूंदसि? छा असां मां वेठल कोई हिते हूंदो? न। इहो दिलि, इहो जिगर, इहो हौसलो, इहा हिम्मत इहा अलीअ जी आहे, इहा मोहम्मद जी आहे, जिन हेॾो बर्दाश्त करे चयो रब तुंहिंजी राह में कुर्बान थी वेंदासीं। उन्हनि जी हस्ती त ॾिसो, सिर्फ़ इन करे पंहिंजे दुश्मन पंहिंजे क़ातिल खे माफ़ करे छॾी। ओॾी महिल जेकर आउं गुस्से में अची वियुसि त मूं सम्झ पंहिंजो साड़ तो मां कढियो, ऐं मूंखे पंहिंजो साड़ कोन्हे कढणो, मूंखे अलाह जी राह में कमु करिणो आहे। उहो असहाबी जेको मासूम असहाबी, सभिनी असहाबनि में मासूम असहाबी, जिन सभु कुझु लुटायो, पंहिंजो घर, पंहिंजो तन, पंहिंजो मन, पंहिंजो ॿच्चा। सुभान अल्लाह। आउं अहिड़े नबीअ जे नाठीअ ते कुर्बान वञा, मुंहिंजो घर कुर्बान, मुंहिंजी दुनिया कुर्बान। सो आउं असां वटि असांजी दोस्त जेको आहे निदा वेठी आहे, त असां निदा खां पुछंदासीं त निदा तव्हां असांखे छा था ॿुधायो? जी।
सबसे पहले मेरी तरफ से आप सबको अस्सलाम वालेकुम।
वालेकुम सलाम।
और आज मौला अली अलैहिस्सलाम की शहादत के मौके पे मैं पुरसा ताज़ियत पेश करती हूँ। आज बहुत बड़ा दिन है, क़यामत की रात है। आज के दिन हम सब यतीम हो गए, क्योंकि मौलाए कायनात को कहा जाता है कि वो हम सब के बाप थे। और मौला की शहादत के मौके पे मैं एक ताज़ियती नोहा पेश करती हूँ। इजाज़त है?
बिल्कुल बिल्कुल।
नोहा कुना है ज़ैनब मुज़तर अली के बाद। नोहा कुना है ज़ैनब मुज़तर अली के बाद। कोहराम है मचा हुआ घर घर अली के बाद। मेहराब गमज़दा है नमाजी किधर गया? मेहराब गमज़दा है नमाजी किधर गया? वीरान है रसूल का मिंबर अली के बाद। वीरान है रसूल का मिंबर अली के बाद। किस दिल से अब हुसैन पढ़ेंगे नमाज़ ईद? किस दिल से अब हुसैन पढ़ेंगे नमाज़ ईद? मस्जिद में जाके रोएंगे शबर अली के बाद। मस्जिद में जाके रोएंगे शबर अली के बाद। कुलसूम अपने बाबा को जी भर के देख लो। कुलसूम अपने बाबा को जी भर के देख लो। सहरी न होगी ऐसी मयसर अली के बाद। सहरी न होगी ऐसी मयसर अली के बाद। नोहा कुना है ज़ैनब मुज़तर अली के बाद।
माशाअल्लाह माशाअल्लाह सुभान अल्लाह। हाँ।
जिन जो ज़िक्र हुजे ऐं हिकु अजीब सो वज्द, अजीब सी कैफ़ियत तारी थी वेंदी आहे ऐं दिलि चवंदो आहे उहो समा या उहो टाइम उते ई रुकिजी वञे। सो यकीनन तव्हां बि असां सां गॾु आहियो, जुड़ियल आहियो। सो असां हिकु नंढड़ी साई जी तरफ़ था वञूं, वरी वापसि था अचूं। Welcome back. Ramzan जो महीनो रहमतुनि जो, बरकतुनि जो महीनो ऐं गुनाहनि जी माफ़ी घुरण जो महीनो, अहिड़ो महीनो जेको सॼो साल असां इंतज़ार कंदा आहियूं ऐं सॼो साल इंतज़ार करण खां पोइ वरी हर ॾींहुं जो हिकिड़ी पंहिंजी फ़ज़ीलत, पंहिंजो एहतराम। ऐं मज़े जी ॻाल्हि तव्हांखे ॿुधाईंदी हलां त हर कंहिंजो पंहिंजो हिकिड़ो हिसाब हूंदो आहे, उनजे बारे में ॼाण हासिल करणु, उन जे बारे में ॻाल्हाइण हिकु अलॻि ई अंदाज़ हूंदो आहे ऐं वॾो लुत्फ़ ईंदो आहे, वॾो सुकून मिलंदो आहे इंसान खे। जेॾी महिल हू थधे लहजे में ॻाल्हाईंदो आहे, थधो थी हलंदो आहे ऐं ॿिए खे दरगुज़री कंदो आहे, माफ़ कंदो आहे, त वॾो हिकिड़ो सुकून अंदर खे हासिल थींदो आहे। का बि तव्हां नंढड़ी नेकी कंदव त तव्हांखे फील थींदो अंदर खां त तव्हांखे सुकून अचण लॻंदो। ऐं लाज़मी आहे अॼु जो ॾींहुं शहादत जो ॾींहुं, हज़रत अली जी शहादत जो ॾींहुं। चवनि त अगरि तव्हां चाहियो था पंहिंजे गुनाहनि जो कफ़ारो अदा करणु, त पोइ हज़रत अली जो फरमान अथव त मज़लूमनि जी मदद कयो, मज़लूमनि जी मदद कयो ऐं मुसीबत ज़दा माण्हुनि जी तकलीफ़ुनि खे दूर कयो। यकीन कयो न सिर्फ़ दिली सुकून मिलंदाव पर हू नुक़्ते नवाज़ आहे, माफ़ बि करे छॾींदाव उन पंहिंजे प्यारे जे सदक़े में।
सुभान अल्लाह।
सो सर खे चवंदासीं, हिकु सवाल असां हींअर कयो त हज़रत अली मुर्तज़ा या मौला मुश्किल कुशा, उन्हनि जी सीरत, उन सां गॾोगॾु उन जे बारे में त ॿुधाइनि ई ॿुधाइनि, पर इहो बि ॿुधाइनि त ॿिया सहाबा उन जे निस्बत पंहिंजे मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जे अॻियां उन्हनि जी एतिरी अहमियत या उन्हनि जी उन्हनि सां मोहब्बत उनसियत एतिरी कीअं हुई, छो हुई, छा वजूहात हुयूं ॿियनि असहाबनि जी निस्बत? जी सर।
हाँ जी, मौला अली मुश्किल कुशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं कि मुझे अल्लाह ताला ने इतनी सादत बख्शी कि मैं जब एक साल का था ना तो मुझे आका दो जहाँ मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने पास ले आए तो मेरी सारी परवरिश हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा अलैहिस्सलाम ने की। फरमाते मेरी ऐसी परवरिश हुई है, मैं रसूलुल्लाह अलैहि वसल्लम के साथ ऐसा होता था कि जैसे ऊँटनी का बच्चा नहीं, ऊँटनी के कभी आगे जा रहा है, कभी पीछे जा रहा है, कभी उसकी टांगों के नीचे जा रहा है, इधर जा रहा है, तो इर्द गिर्द किधर ऊँटनी के रहता था। कहता मैं इसी तरह इर्द गिर्द नबी के रहता था। कहता मुझे पता है, हज़रत अली फरमाते मुझे पता है अल्लाह ने कौन सी आयत कहाँ नाजिल की, किस वक्त नाजिल की, इस आयत का शान नज़ूल क्या था, इस आयत में अल्लाह ताला ने किन लोगों को एड्रेस किया है। फरमाया कि ए लोगों मुझसे इल्म सीख लो, मुझसे जो हासिल करना हासिल कर लो, लेकिन मुझे अफसोस है कि तुम लोग मुझसे वो हासिल नहीं कर सके जो मुझे अल्लाह के रसूल ने अता किया है। फरमाया मुझे इल्म ऐसे मिला है, मुझे इल्म ऐसे मिला है कि जैसे चिड़िया नहीं अपने बच्चे के मुंह में ला ला के दाना डालती है, ऐसे अल्लाह अपने महबूब को देता था, वो महबूब अलैहिस्सलाम मुझे अता फरमाते थे। फरमाया कि जब मैं पैदा हुआ, रिवायतों में मिलता है जब हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला पैदा हुए ना, आंखें नहीं खोल रहे थे, आंखें नहीं खोल रहे थे। रसूलुल्लाह अलैहि वसल्लम तक खबर पहुंची कि अबू तालिब के घर में एक बेटा पैदा हुआ है हैं और फ़ातिमा बिनत असद के यहाँ बेटे की विलादत हुई है। तो आप अलैहिस्सलाम तशरीफ़ लाए और तशरीफ़ ला करके आपने मौला अली को अपनी आगोश में लिया, गोद में लिया। जब गोद में लिया, जब वो तपिश रसूलुल्लाह अलैहि वसल्लम के दस्ताने मुबारक बाजुओं की आई और सीने से जब लगे तो आपने आंखें खोली तो सबसे पहला मौला अली ने जो दुनिया के अंदर चीज़ देखी तो वो हसीन सरापा रुख रोशन नबी मुस्तफ़ा अलैहिस्सलाम का था। फिर आका अलैहिस्सलाम ने घुट्टी क्या दी, देखो ज़रा, ये देखो खासियतें हैं जो किसी के पास नहीं है, किसी और सहाबी को ये नहीं मिली। आपने अपने ज़बान मुबारक से अपना लुआब मुबारक हज़रत मौला अली के मुंह में डाला और आप ऐसे चूस रहे थे उसको जैसे कोई शहद चूस रहा हो। तो फरमाया ये वो परिंदे की मिसल है कि जैसे वो चिड़िया जाती है, एक दाना लेकर आती है और अपने बच्चों के मुंह में डालती है, उसके अंदर कोई आमेजिश नहीं होती, कोई उसके अंदर शरीक नहीं होता, डायरेक्ट लिया डायरेक्ट ला के अता कर दिया। इसी तरह अल्लाह डायरेक्ट देता था महबूब अलैहिस्सलाम को और आका अलैहिस्सलाम मुझे अता कर दिया करते थे। तो ख़ास जो रसूलुल्लाह अलैहिस्सलाम की तरफ से इनायात मिली, जो इनामात मिले, वो ये कि सबसे पहले जो बच्चों के अंदर ईमान लाए वो मौला अली हैं। ये ये खसूसियत है आपकी, इसके अंदर कोई शरीक नहीं है। और कई चीज़ों में शराक, भाई मौला अली बड़े सखी हैं, सखी अबू बकर भी हैं, उमर फ़ारूक भी हैं, उस्मान गनी भी हैं, चलो इस इस सिफ्त में तो कोई ना कोई शरीक हो गया, लेकिन बच्चों में बचपन में सबसे पहले ईमान लाने वाली ये खासियत हज़रत अली की है। फिर अरब व अजम में कोई शख्स ऐसा नहीं है कि जिसने सबसे पहले रसूलुल्लाह अलैहि वसल्लम के साथ खड़े होकर प्रैक्टिकली फिजिकली नमाज अदा की हो, ये खसूसियत हज़रत अली की है सिर्फ। फिर आप वो हैं कि रसूलुल्लाह अलैहि वसल्लम ने हर जंग में अगर किसी को अलम दिया है तो हर एक जंग में अलम लेकर जिहाद का साथ खड़े हैं तो मौला अली मुश्किल कुशा खड़े हैं।
सुभान
और एक और खुसूसियत वो ये कि ऐसे वक्त कई मकामात ऐसे आए नबी अलैहिस्सलाम के बाद कि बहुत सारे लोग दूर हो गए, लेकिन मौला अली मरते दम तक आका अलैहिस्सलाम के साथ रहे।
सुभान अल्लाह
और आखिरी जो बड़ी अहम फजीलत है जो किसी और को हासिल हो ही नहीं सकती अब क़यामत तक, वो ये कि रसूलुल्लाह अलैहिस्सलाम ने जब दुनिया से पर्दा फरमाया तो रसूल को गुस्ल दिया मौला अली मुश्किल कुशा ने।
सुभान अल्लाह।
ऐसी ये शख्स चीज़ें हैं कि हम मौला अली मुश्किल कुशा को मुश्किल कुशा क्यों ना माने कि उन्होंने इल्म के, हिकमत के, ना जाने किन किन चीज़ों के समुंदर के समुंदर, दरिया के दरिया बहा डाले हैं, लेकिन उनसे लेने वाला कोई नहीं।
हर पार कर दी। हाँ सुभान
हम आज मोहब्बत का दावा करते हैं, देखना ये है कि आज के दौर में मौला अली कितने हमारे लिए एप्लीकेबल हैं, उनकी कितनी चीज़ें हमारे लिए प्रेजेंटेबल हैं या हम उसको प्रैक्टिस में ला सकते हैं।
है
हर हर अमल उनका हमारे लिए प्रैक्टिस है, हर हर अमल उनका हमारे लिए, उनकी शुजाअत, उनकी बहादुरी, उनका इल्म, उनका अदालत, उनकी फसाहत, उनकी बलागत, उनका वालिद होना।
सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह सुभान
अल्लाह अकबर। जब आप पर ज़रबत हुई है और आपने फरमाया कि लोगों का उस वक्त भी ख्याल, भाई रमज़ान है, तुम लोग सहरी करके आए हो, नमाज पढ़ ली है, चलो जाओ अपने अपने घरों को जाओ।
अल्लाह
हसनैन करीमैन को कहते चलो मुझे घर पे ले चलो, और जब घर के करीब है फरमाया इन लोगों को बोलो चलो जाओ, हट जाओ।
दूसरे का एहसास।
क्यों? कि मैं जब घर जाऊंगा, मेरी बेटियां जब मुझे देखेंगी ज़ख्मी हालत में तो यकीनन रोएंगी, तो ये हो नहीं सकता कि अली की बेटियों की आवाज़ कोई नामहरम सुन ले।
सुभान अल्लाह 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 अकबर।
अल्लाह अकबर। कि उनकी आवाज़ें, उनके नौहे, उनकी चीखें कोई और मर्द सुन ले, ये हो नहीं सकता। कितनी बड़ी जाते जाते भी और हमारी बच्चियों को, हमारी माँ बहनों को, उम्मत की माँ बहनों को, ख़वातीन को दर्स दे गए कि अपने आप को बहुत कंटेन और मेंटेन रखना है।
आह सही बिल्कुलु। हिन सां गॾोगॾु असां चाहींदासीं त असां निदा खे चऊं त निदा बि पाण असांखे का मनक़बत या नात।
निकला है जनाज़ा कोई अल्लाह के घर से, अफलाक में एक शोर है मातम के असर से। अफसोस के मस्जिद में नमाजी गया मारा, कुछ कम नहीं ये हश्र क़यामत की असर से। हाँ भूल न जाना इन्हें कूफे के मकीनों, गुजरेंगी ये शाहज़ादियाँ इस राह गुजर से। ज़ैनब से ये कह दो के वो जी खोल के रोए, ज़ैनब से ये कह दो के वो जी खोल के रोए, शब्बीर की हमशीर है रोने को ना तरसे। अच्छा, सुबह सुबह का टाइम है, रोज़ा भी होता है तो आवाज़ निकलना बहुत ज़्यादा मुश्किल है, लेकिन पूरी कोशिश की है कि जो हक है वो अदा करूँ मैं।
भी ऐसा है,
दिन भी ऐसा है और मैं सहरी ट्रांसमिशन करके आई थी तो पूरी रात से ही जाग रही हूँ मैं, तो बहुत ज़्यादा माजरत उस अंदाज से मैं ये जिक्र नहीं कर सकी।
लाज़मी है, गम भी ऐसे है, अहले बैत के गम लाज़मी अहले बैत के हम गम में बिल्कुल बराबर के शरीक हैं और उनसे ही हमारी बख्शिश है।
बेशक बेशक बेशक।
तो लाज़मी सी बात है, दिन भी ऐसा, बातें भी उनकी कि यकीन करें निदा इस वक्त हमें सिवाय इस बात के कि हम उनके बारे में जब जो बातें सर ने भी, भी बताई, वो लग रहा है कि वो मंज़र उस वक्त हम वहाँ मौजूद हैं, सुन के बर्दाश्त नहीं हो रहा, अंदर से अजीब कैफियत तारी है। मैं तो सिर्फ ये सोच रही हूँ कि मेरी बेटी को थोड़ा सा बुखार होता है तो मैं कांपना शुरू हो जाती हूँ, जबकि कहा है कि रब्बुल इज़्ज़त सत्तर गुना माँ से ज़्यादा चाहते हैं इंसान को। जब वो हमें चाहता है, हमें कहता है कि तू नेकी पे चल, मैं तेरे लिए आसानियाँ पैदा कर दूँ, तो सिर्फ सोचने की बात है कि वो अहले बैत से उनका इश्क क्या होगा। फिर भी सिर्फ हम जैसे नाअहल आम से बंदों को एक सबक देने के लिए उसने इतनी बड़ी कुर्बानियाँ का मतलब का, काम दिलवाया कि यूँ कहें कि उन्होंने वो चीज़ हमें सिखाने के लिए अहले बैत को मुकर्रर किया कि तुम सिखाओ मेरी इस उम्मत को, और उस पर नाज देखो मेरे मोहम्मद का।
सल्लल्लाहु।
सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कि नहीं देखना मेरे जाने के बाद भी मेरी ये उम्मत मुझे याद रखेगी। अल्लाह हमें तौफीक दे कि हम अपने अहले बैत, उनके प्यारों को याद रखें, उनकी दी हुई तालीमात पे जितनी कोशिश कर सकते हैं उस पर अमल करें।
आमीन।
तो सर से हम उन हज़रत अली मौला मुश्किल अली कुशा की सीरत के बारे में थोड़ा जानना चाहेंगे।
मौला अली मुश्किल कुशा की सीरत क्या है?
मतलब ये गाय बगाए तो आप हर चीज़ में बता ही रहे हैं, लेकिन स्पेशली अब स्पेसिफिक हम चाह रहे हैं कि उन्हीं के बारे में सीरत का बताएं।
हाँ, अब सीरत ये है कि जब आपकी शहादत का वक्त आ रहा है, आप ज़ख्मी हैं, खून बह रहा है, आपकी शहादत से पहले किसी वक्त आप बीमार हुए, तो रसूलुल्लाह अलैहि वसल्लम की इतनी इनको तालीमात थी कि सेहत को बीमारी से पहले गनीमत जान लेना, अगर बीमारी आई तो हो सकता है तुम्हारी वफ़ात उसी बीमारी में हो जाए।
हम्म
तो किसी ने आकर के कहा कि ए अली लगता है कि तुम बच नहीं पाओगे। तो मौला अली मुश्किल कुशा सख्त बीमार हैं, मुस्कुराए, कहने लगे मैं अभी मेरी मौत का वक्त नहीं आया। पूछा क्यों? फरमाया इसलिए कि मेरे नबी ने फरमाया अली तेरी वफ़ात उस वक्त होगी, तेरी शहादत उस वक्त होगी कि जब तेरी दाढ़ी तेरे सर के खून से रंगी जाएगी। यानी पहले बता दिया था।
अल्लाह अकबर, अल्लाह,
और वो अक्सर पूछा करते थे कि रमज़ान शुरू कब होने वाला है, हालांकि जानते थे, बेटों से पूछते थे हसनैन करीमैन से रमज़ान कब है, आज रमज़ान की तारीख कौन सी है? बेटे ने कहा आज तेरह रमज़ान है। पूछा कितने दिन रह गए? जानते हैं, हाँ अब सत्रह दिन रह गए।
सब इल्म है, इल्म है।
फरमाते हैं कि तुम्हें क्या पता, अब सत्रह नहीं, मेरे पास तो सिर्फ सात दिन रह गए। अल्लाह अकबर।
अल्लाह अकबर।
यानी कि सबको जब आप आ रहे नमाज़ पढ़ने के लिए, अजान दी आपने फजर की, वो इब्ने मुलजिम मरदूद बदबख्त वहाँ पड़ा हुआ सड़ राधा खबीस, उसको उठाया, उठ नमाज की तैयारी कर ले। जो अपने कातिल को उठा रहे हैं, जानते थे इसी ने कमबख्त ने मुझे आके जो है ना शहादत के रुतबे फाइज करना है, लेकिन आपने अपने किरदार से, अफ़आल से, आमाल से बता दिया। और रसूलुल्लाह अलैहि वसल्लम का यानी कौल मुबारक ऐसा सच्चा साबित किया। जब रसूलुल्लाह अलैहि वसल्लम ने हिजरत की ना मक्के से मदीने, तो फरमाया अली ऐसा करो तुम मेरे बिस्तर पे सो जाओ, ये ये यहूदियों की अमानतें हैं, ये सुबह इनको अमानतें दे के फिर तुम पीछे मदीने आ जाना। तो मौला अली मुश्किल कुशा फरमाते मैं ज़िंदगी में सिर्फ एक रात सुकून से सोया हूँ, और वो सुकून की रात कौन सी थी? वो हिजरत की रात थी जब रसूलुल्लाह अलैहि वसल्लम गए। मुझे यकीन कामिल था कि नबी ने फरमा दिया कि तुम सुबह यही सबकी अमानतें दे के मेरे पास आओगे, तो मुझे मदीने जाने का यकीन था, तभी मैं इतने सुकून से सोया हूँ, नहीं तो इससे पहले मैं सुकून से नहीं सोता था कि अब शहादत मिलती है, अब दीन इस्लाम मुझे कबूल करता है, अब अल्लाह ताला मेरी कुर्बानी कबूल करता है। हर जिहाद के बाद जब आप ज़िंदा सलामत वापस आते थे तो कभी कभी आप रंजीदा होते थे, पूछते थे रंजीदा क्यों? कहा यार मुझे शहादत रह गई।
मैं तो गाज़ी बनकर आ गया। लेकिन नबी ने खुशखबरी दे दी थी कि बेटा तू शहीद किया जाएगा। और कैसे होगा? निशानी बता दी कि तू अपने ही सर के खून से जब तेरी दाढ़ी रंगीन होगी, यानी सुर्ख हो जाएगी, तभी तेरी शहादत होगी। और जब आपने देखा कि मेरा सर से खून बहकर अब मेरी दाढ़ी को रंगीन कर गया है, यकीन हो गया कि अब मेरी शहादत का वक्त आ गया है। तो फिर आपने खुतबा भी इरशाद फरमाया, तो आपने नसीहतें भी इरशाद फरमाई। काश कि हम खाली सर के कानों से नहीं, दिल के कानों से उन चीज़ों को समझें, सीखें, सोचें। फरमाया ना कि रिस्क जो है ना, रिस्क अपने खाने वाले को इस तरह ढूंढता है कि जिस तरह दरिंदा अपने शिकार को ढूंढता है। ये अल्लाह ताला की कुरान कुरान में अल्लाह तबारक ताला ने मौला अली की शान में जो वाज़े जिसको कहते हैं ना सामने नज़र आने वाली, कोई तीन सौ के करीब आयात अल्लाह तबारक ताला ने मौला अली मुश्किल कुशा की शान में कुरान में आयतें नाजिल फरमाई हैं। जिनके लिए कुरान में आयतें नाजिल हों, जिनके लिए आका अलैहिस्सलाम ने अपना जिगर का टुकड़ा फ़ातिमा ज़हरा का निकाह दिया हो, जिनका निकाह अल्लाह ताला ने आसमानों पर पढ़ाया हो, जिनके लिए जोड़े आसमानों से आते हों, जिनके लिए शहजादे जन्नत के जवानों के शहजादे हों। अम्मी आयशा से पूछा ना, आप क्या समझते हैं रसूल को सबसे ज़्यादा किससे मोहब्बत है? फरमाया रसूल को सबसे ज़्यादा फातिमा से मोहब्बत है। पूछा उसके बाद किससे मोहब्बत? फरमाया उसके शौहर अली से मोहब्बत है। तो ज़रा अंदाज़ा तो लगाएं कि वो अली, उनका मुकाबला कोई नहीं कर सकता, उनका मुकाबला कोई नहीं कर सकता। बस हमें उनकी मोहब्बत मिल गई, क्योंकि यही नबी ने फरमाया था खुतबा हुज्जतुल विदा में, लोगों में तुम्हारे दरमियान दो चीज़ें छोड़े जा रहा हूँ, एक अल्लाह की किताब, दूसरी अपनी अहले बैत। इनसे जुड़े रहना, अल्लाह की किताब से जुड़े रहना, कि अगर इन दोनों से जुड़े रहोगे तो इंशाअल्लाह अज़ीज़ फलाह पा जाओगे दुनिया में भी आखिरत में। बदकिस्मत ये है किसी ने सिर्फ किताबुल्लाह पकड़ ली, अहले बैत छोड़ दिए, किसी ने सिर्फ अहले बैत पकड़ लिए, किताबुल्लाह छोड़ दी, मियाना रवी दरमियान रास्ता नहीं इख्तियार किया, आज गुमराही की तरफ जा रहे हैं। तो बस हमें अपने अल्लाह के अहकामात, किताबुल्लाह जो कोड और पूरा conduct of life, code of life है, उसको किसकी रोशनी में? मौला अली की जो उन्होंने फरमान फरामीन दिए हैं उनकी रोशनी में अगर हमने अहले बैत की मोहब्बत के साथ कुरान की तालीमात पर अमल कर लिया, नजात हमारी है इंशाअल्लाह।
अच्छा मुफ्ती साहब, अदल और इंसाफ की बात जब चलती है, एक काजी का किस्सा भी है, मैं चाहूँगी वो वाक़या आप हज़रत अली के हवाले से हमें बताएं, अदल और इंसाफ।
अदल और इंसाफ तो आपका ऐसा है ना, मैं कहता हूँ कि जो आपने वो काफिर के सीने पे खड़े बैठ करके जब उसकी गर्दन अलहदा करने वाला वाक़या मैंने अर्ज़ किया ना, तो उसने थूक दिया, तो आपने फरमाया कि अब मैं तुझे इसलिए नहीं कत्ल करा कि अब मुझे अपने नफ्स के लिए गुस्सा आ गया। इतना बड़ा अदल कौन कर सकता है, इतना बड़ा
काजी के साथ उनका एक वाक़या था मेरे ख्याल से,
काजी वाला वाक़या भी मेरे ज़हन से हाँ, वो असल में वो वाक़या मैं मैं अपनी एक सोच है मेरी कि जब अबू बकर सिद्दीक कह रहे हैं फरमा रहे हैं जब उमर फ़ारूक फरमा रहे हैं उस्मान गनी फरमा रहे हैं कि यार हमें तो कभी ये मैं यानी ये गम ही नहीं लगा कि हमारे अंदर जो है ना कभी बेअदली या बेइंसाफ़ी हो सकती है।
अदल और इंसाफ। हम्म।
क्यों? हमारे दरमियान अली मौजूद थे। अच्छा अब उस काजी क्या वो काजी सिखाएगा? वो काजी अली के ऊपर कोई हद लगाएगा या अली को इंसाफ सिखाएगा कि इंसाफ जिसके दर की बांधी है? हैं? तो ये बाज़ बातें हम ऐसी जो है ना देखते भी हैं सुनते भी हैं कि यार शायद ये चीज़ें हज़रत अली के लिए हज़रत अली को तो जब आ, मेरे आका अलैहिस्सलाम ने देखा खैबर के दिन फरमाया मैं कल सुबह झंडा उसके हाथ में दूंगा जिसको अल्लाह से मोहब्बत है और अल्लाह से अल्लाह को जिससे मोहब्बत है मोहम्मद को जिससे मोहब्बत है और वो भी अल्लाह और रसूल से मोहब्बत रखता है कल झंडा मैं उसके हवाले करूँगा और वही फ़ातेह खैबर होगा। अब सहाबा कहते हैं हम सारी रात नहीं सोए दुआएं करते रहे कि किसी तरह जो है ना हमें ये हमें मिल जाए। यहाँ तक कि उमर फ़ारूक कहते हैं रज़ी अल्लाह अन्हु कि मैं ना उस दिन सुबह ना नमाज फजर के बाद ना मैं पंजों के बल खड़ा हो गया कि सरकार मुझे देख लें कि मेरी तरफ नज़र हो जाए। लेकिन आका ने देखा पूछा अली किधर है? अली किधर है? अर्ज़ किया रसूल अली की तो आंखों में दर्द है। इस चक्कर में कि यार चलो उसको बीमार छोड़ करके हमारे ऊपर नजर करम हो जाए। फरमाया अली को बुलाओ। अली आए। क्या हुआ अली? यार रसूल आंखें दर्द कर रही हैं। फरमाया इधर आओ। लुआबे दहन लगाया आंखें ऐसी दर्द दूर हुआ। फरमाया ले अली ये झंडा ये आज फातेह खैबर होना तेरे नसीब में लिखा है। आपने अपनी तलवार पकड़ी घोड़े को एड़ लगाई और सीधा जब दौड़ते हुए वहां पहुंचे मरहब को जहन्नम वासिल किया। एक हाथ में तलवार है चालीस गज ऊंचा चालीस गज चौड़ा वो कले का दरवाजा जिसको चालीस आदमी मिलकर धक्का देना चाहे हिला नहीं सकते, मौला अली ने अपने उल्टे हाथ से उसका वो कुंडा लगा हुआ था उसको पकड़ा और यूं करके जो खींचा है तो दरवाजा अपने किनारों से जड़ों से निकल के उधर गए और फिर जब उसको घुमा के फेंका कहते सत्तर गज दूर जाके वो दरवाजा गिरा।
नहीं सकते।
ये मौला अली की ताकत का अंदाज़ा कौन लगा सकता है? क्या आप ये समझते कि मौला अली को मुलजिम ने मार दिया? नहीं, ये सारे का सारा अल्लाह तबारक तआला ने दिखाना था कि देखो अली के पीछे चलने वालों, अली के मानने वालों, अली कितना शुजा था, कितना बहादुर था, लेकिन नबी अलैहिस्सलाम से मोहब्बत करता था और उनकी मोहब्बत को अपने ईमान का हिस्सा कहता था। तो अगर तुमने नबी की मोहब्बत का दावा करना है तो तुम्हें अली के पीछे चलना पड़ेगा।
सुभान अल्लाह केॾी सुठियूं ॻाल्हियूं आहिनि। इन ॻाल्हियुनि मां जेको मुंहिंजी कम अक़ली जेको सोच रखी आहे त तव्हां ॾिसो हिकिड़ी पॉइंट नोट कयो त ईअं थींदो आहे घर में बि थींदो आहे त ॿार चवंदा आहिनि अगरि ॾिसंदा आहिनि त बाबा हीअ शइ वठी आयो आहे कंहिंजो नालो वठंदो त उते बि ॿार कंदा आहिनि। पोइ चवंदा आहिनि त बाबा उहो फलाणो त हिते सुतो पियो आहे या हेॾा वियल आहे ताकि उहा शइ असांखे वधीक मिली वञे। इहो थींदो आहे अमूमन ठीकु आहे न? त पोइ इहा शइ जंहिं महिल थींदी आहे त माण्हू छा कंदो आहे, हुनखे बचाए करे पाण कंदो आहे। त इहे शयूं थींदियूं रहंदियूं आहिनि ऐं इन्हनि शयुनि खे ग़लति न वरितो वञिजे मुंहिंजी नज़र में। वरी ॿी शइ हिते हिकिड़ी ॿी पॉइंट निकिती आहे त भले पंहिंजो हुजे पर एबिलिटी आहे, क़ाबिल आहे, त उहो झंडो उनखे ॾिनो। केरु उते बि त चई सघे त ए मोहम्मद, ए मोहम्मद, तूं पंहिंजे नाठीअ खे, तूं पंहिंजे अलीअ खे छो थो ॾी, तूं ॿिए कंहिंखे बि त ॾेई सघी थो। न, ॻाल्हि इहा कोन्हे। अगरि तव्हांजे घर में अहिड़ो क़ाबिल ॿार आहे जेको इन क़ाबिल आहे त तव्हां उहो भले केरु कुझु बि ॻाल्हाए पर तव्हां उनखे उहा उनजी हैसियत ॾेई सघो था। त इहा शइ बि त हिकिड़ो सबक़ ई पियो मिले उन्हनि जी ज़िंदगी खां। उन्हनि जी ज़िंदगी ते सबक़ ते ॻाल्हि आई, रिस्क जी ॻाल्हि आई, त तव्हां खां हिकिड़ो नंढड़ो क़िसो शेयर कंदसि। त हज़रत अबू तालिब जे घर वटि हज़रत अली अची पंहिंजे खच्चर तां लही करे मस्जिद में विया। हिकु माण्हू बीठो हुयो, उनखे चयईं त ही हिन जो लगाम झल ऐं तूं खच्चर जो ख़्यालु कर, आउं नमाज़ पढ़ी अचां थो। हू नमाज़ पढ़ण विया। पुठियां उन माण्हू जेको बीठो उन जे दिल में लालच ऐं ख़यानत अची वई। हुन छा कयो जो लगाम खयो ऐं वियो हली। हज़रत अली मौला मुश्किल अली कुशा जंहिं महिल ॿाहिरि आया, ॾिठई हेॾां निहारी होॾां ऐं ॿ दीनार हथ में खणंदा पिया आया त जेको माण्हू बीठो आहे उनखे ॾींदसि। ॿाहिरि आया त उहो नज़र न आयो। बहरहाल जीअं तीअं करे हू खच्चर ते वेठा ऐं पंहिंजे घर वञी पहुता। ग़ुलाम खे इहे ॿ दीनार ॾेई चयईं त वञ वञी बाज़ार मां तूं लगाम वठी अच। हू उते पहुतो, हिकु माण्हू बीठो हो ऐं उन पे चयो त ॿ दीनारनि में ही आउं विकिणंदुसि लगाम। हुन उन खां वरितो ऐं अची इहो क़िसो हज़रत अलीअ खां बयानु कयईं त सर हीअ ॻाल्हि आहे। जॾहिं हज़रत अलीअ इहो क़िसो ॿुधो त सिर्फ़ एतिरो खिली मुस्कुराए चयनि त अलाह साईं त रिज़्क़ हलाल लिखंदो आहे, अलाह साईं त रिज़्क़ हलाल रखंदो आहे। तव्हांजी बेसब्री, नाशुक्री, तकड़बाज़ी ऐं हेॾां होॾां ख़राफ़ात में पवण तव्हांखे एॾो त मुंझाए छॾींदो आहे जो तव्हां हलाल खे हराम करे छॾींदा आहियो। इन तां सिर्फ़ हिकिड़ी नंढड़ी ॻाल्हि चवंदसि त तव्हां ज़हन में रखी छॾियो त तव्हांजे मुक़द्दर में अगरि के कार में सफ़र करिणो आहे, हीअ आम नंढड़ी दुनियावी तरीक़े जी ॻाल्हि थी ॿुधायां, सुठे घर में रहणो आहे, सुठो कमाइणो आहे, त बिलीव कयो तव्हांखे मिलंदो। सिर्फ़ तव्हांजी सोच इहा हुजे त हलाल ईंदो, भॼो न उनजे पुठियां। जे तव्हां भॼंदा त उहा शइ परे थी वेंदी। ऐं अलाह जो फरमान आहे त आउं तोखे ॾींदसि पर तोखे एॾो गुमराह करे छॾींदसि जो तोखे हर जेकी अंदरूनी जेकी मूंसां मुंहिंजे साम्हूं बीहण जी जेकी औक़त आहे न उहा ख़तमु करे छॾींदोसीं। कहिड़ो मुंहुं खणी मुंहिंजे अॻियां बीहंदी। तंहिंजे करे थोरो सबर तहमुल जो मुज़ाहिरो कंदा कयो। जेकी शइ मिलणी आहे उहा तव्हांजे कदमनि में ईंदी। ऐं सर एक बहुत बहुत अदना सी क्या मैं बात कहूँ, पता नहीं करनी भी चाहिए या नहीं, लेकिन शेयर करूँगी तो मेरे व्यूअर्स को भी पता चलेगा कि मैं मैं क्या सोचती हूँ।
सुनते आ रहे हैं किस्से, मैं भी बच्ची बन गई, रोज़ा था। अब मुझसे हिम्मत नहीं थी कि नीचे से जाके या कहीं से मैं फ्रूट्स ले आऊँ। एक फ्रूट रखा हुआ था। अब मेरे दिल में था कि मुझे कुछ और भी फ्रूट्स खाने। अब मैं यूँ करी हूँ, हिम्मत तो है नहीं, पकाया भी मुझसे बनाया भी नहीं जा रहा। अभी अल्लाह मियाँ ने कहा है ना कि तुम गुमान रखोगे जैसा मैं वैसा ही करूँगा। तो मैंने ये गुमान रखती हूँ अल्लाह पे कि मुझे फ्रूट आएगा, अभी दरवाज़ा बजेगा और इस तरह मेरे लिए कोई दस्तरखान जैसे वो जो है ट्रे सज के आएगी। आप यकीन नहीं करेंगे, मैं बहुत गुनाहगार सी बंदी हूँ। पंद्रह मिनट भी मैं बहुत बड़े कहती हूँ। दस मिनट के अंदर या पाँच मिनट के अंदर मेरे दरवाज़ा बजा, मुझे एक नहीं दो जगह से फ्रूट्स भी आए और वो ट्रे भी आ गई।
सुभान अल्लाह।
तो मैं उस रब के नाम पे सदके जाऊँ, वो कहता है तू मुझ पे ईमान ला के तो देखिए, ये छोटी सी बात है, लेकिन एक गुनाहगार बंदा जो उठते
हम्म।
खुदा की तरफ़ से आपके जहन में आया था ये ख्याल।
बैठते बस, तो वो उठते बैठते हम आ, ये नहीं है कि गुनाह आपने किसी का कत्ल कर दिया, गुनाह तो वो है कि आप एक लफ्ज़ बोलते हैं, वो कहते हैं ना कि तलवार का निशान भी हट जाए, देखो दिल से है वो चीज़ वो ठहर जाती है, तो वो भी तकलीफ़ दे होती है। तो वो मेरा रब कहता है, जो हम बातें सुन रहे होते हैं तो वो हमारा वो कनेक्शन उसके साथ जुड़ जाता है, स्पेशली रमज़ान में। तो मैं वो सोच रही थी कि हम गुनाहगार बंदे हैं, उठते बैठने की दुआ नहीं मांगते सही तरीके से, उठते कैसे हैं, बैठते कैसे हैं, चलते कैसे हैं, लेकिन उसके बावजूद मेरे रब ने मेरी सुनी। तो सोचो जेकर हम उसकी मर्ज़ी से चलने लगे।
तो ये है ना कि अगर आप सब्र उठाएंगे ना, सब्र, तो सब्र को अगर आप कहेंगे मैं कहाँ पर अप्लाई करूँ, वो होते हैं ना वो लेके वो वो पजल्स बनाने होते हैं कि भाई यहाँ पर ये बैठा, यहाँ पर इसका ये टुकड़ा ये बैठा।
हम्म हम्म जी
सब्र अगर उठा के कहीं फिट करेंगे ना तो वो आपको अहले बैत पे फिट होगा।
सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह,
आप मौला अली मुश्किल कुशा को ले लें, आपकी शहादत ले लें, आप करबला को ले लें, हैं, आप शहज़ादियाँ कौन हैं जो शहज़ादियाँ जब शाम के वहाँ दरबार में गई थी, रास्ते में जो उन पर जुल्म सितम हुआ है, हैं, नेज़े पर हुसैन का सर है, हैं, तो ये सब्र को अगर कहीं फिट करेंगे ना तो वो आता है ख़ानदान अहले बैत पर, ख़ानदान अहले बैत पर।
आह सुभान अल्लाह, अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर, जुल्म सितम, अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर, सुभान अल्लाह, बेशक बेशक,
और ये हमें पूरी रहती दुनिया तक के इंसानों को, मैं मुसलमानों की बात नहीं कर रहा, इंसानों को दर्स दिया जा रहा है कि यार देखो सब्र करोगे ना तो आज देखो यजीद का नाम कोई नहीं लेता, कोई अपने बच्चे का नाम यजीद रखता है?
इंसानियत,
नहीं रखता, लेकिन हुसैन हर एक का नाम है, अली हर एक का नाम है।
अस्तगफिरुल्लाह, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह,
दुनिया में मोहम्मद अलैहिस्सलाम और अली का सबसे ज़्यादा रखा गया नाम अली है।
सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह।
बताओ ज़रा क्यों है हुसैन सबसे ज़्यादा नाम रखा गया, क्यों है? इसलिए कि इन्होंने वो सब्र का जो अल्लाह ने मयार बनाया था ना, वो मयार पूरा करके दिखाया है।
सबर जो प्यालो ॾेई आ हा हा, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। जी असां चवंदासीं thank you so much sir. ॾाढियूं सुठियूं ॻाल्हियूं, अहिड़ियूं ॻाल्हियूं जो रूह जे ईमान खे ताज़ो करे छॾनि। यकीन कयो फिल वक़्तु हू चवंदा आहिनि न कंहिं शइ जो ख़ुमार हूंदो आहे, हिन वक़्तु हुननि जे इश्क जो ख़ुमार असां सभिनी ते तारी आहे। सो आउं निदा खे चवंदसि त thank you बि थी कयां ऐं thank you तव्हांखे बि थी कयां सर।
हिम्मत है।
त निदा असांखे का मनक़बत का नात जेको ॿुधाए, को नोहो जेको बि ॿुधाइणु चाहे।
बेकसों के मददगार मौला अली, जुज़ तेरे कोई अपना सहारा नहीं। तेरा दर छोड़ कर जाए आखिर कहाँ, गैर का दर जबी को गवारा नहीं। जो अली का नहीं वो नबी का नहीं, जो नबी का नहीं वो खुदा का नहीं। ऐ मुसलमान असहाब से पूछ ले, क्या ये क़ुम में नबी ने पुकारा नहीं।
जी वेलकम बैक. रहमतुनि जो, नेमतुनि जो ऐं माफ़ीअ जो महीनो, पर उन सां गॾोगॾु एकवीह रमज़ान शहादत जो ॾींहुं, मौला अली मुश्किल कुशा जे शहादत जो ॾींहुं, असांजा असां सां विछड़ण जो ॾींहुं। उन्हनि जो हिकिड़ो कौल थी तव्हांखे ॿुधायां त उन्हनि चयो त माण्हुनि सां मिलाप कयो, माण्हुनि सां मिलाप रखंदा कयो, मिलंदा रहंदा कयो, गॾिजाणी रखंदा कयो। छो? छो जे अगरि तव्हां मरी वञो त हू तव्हां ते रोई सघनि, ऐं जे तव्हां ज़िंदा हुजो, जे अगरि तव्हां ज़िंदा हुजो त हू तव्हां सां मोहबत जो रवैयो बर्ताव इख़्तियार कनि। सो यादि रखिजो त अॼुकल्ह असां वटि हिकिड़ो सिस्टम थी वियो आहे, असां वॾे वॾे बंगलनि ऐं घरनि में महदूद थी विया आहियूं, असांखे ख़बर ई कोन्हे त पासे वारे घर में छा पियो थिए, केरु मुओ केरु जीअो, का कंहिंजी ख़बर नथी पवे। सो महिरबानी कयो, इन जो ख़ासि ख़्यालु कयो, छो जे को टाइम अहिड़ो हूंदो आहे जीअं एज वॾी थींदी आहे, स्पेशली फोर्टी अबाव, तव्हांखे पंहिंजनि जी घणी ज़रूरत पवंदी आहे। केॾियूं बि मंज़िलूं माणियो पोइ बि तव्हांखे लास्ट वरी तव्हां उन उन ज़ीरो खां शुरू थींदा आहियूं। हमेशा वांगुरु चवंदी आहियां जितां खां तव्हांजो स्टार्ट थियो हूंदो आहे। सो इन जो ख़ासि ख़्यालु कयो।
ॿ टे हिकु ॿ ॾींहं न मुलाक़ात खां पोइ जंहिंजो कल्ह ईअं चयो त मूं शेर जे ज़रिए तव्हांखे ॾिठो त शिकवा बि कई त आदत विझी जेको तव्हां भॼी था वञो त ईअं न कंदा कयो, महिरबानी कयो, हिरी विया आहियूं। सो हिकदमु अची बर्डन पवंदो त इंसान बौखलाइजी वेंदो आहे, पर न अलाह जो शुक्र आहे कमु त थी थो वञे, पर जिन जी महफ़िल में वेह वेहबो आहे त उन्हनि खे यादि बि कयो वञिजे, सो उहा यादगिरी रहंदी आहे इंसान खे। सो अॼु उहे असांजे जेको आहे प्रोग्राम में मौजूदु आहिनि, मुंहिंजा ॾाढा सुठा भाउ, सुठा दोस्तनि वांगुरु भाउ अवैस रब्बानी। अस्सलाम वालेकुम, कीअं आहियो तव्हां? तबीयत वबीयत ठीकु ठाकु, फर्स्ट क्लास लॻा पिया आहियो हा न? छो जो मसरूफ़ियत इलाही हूंदी आहे, हिननि खे बि ज़बरदस्ती कैप्चर करे यादि ॾियारणो पवंदो आहे त तव्हां हिते असां वटि आहियो बाबा। सो बहरहाल पंहिंजो सेगमेंट खणी आया आहिनि हमेशह वांगुरु, सो चवंदासीं त पाण ई उन्हनि जी वज़ाहत ॾियनि।
जी बहुत शुक्रिया, शुक्रिया अदी की मोहब्बत है और ये टेलीविज़न का खूबसूरत तरीन प्रोग्राम होता है, यहाँ तक कि हम अपने प्रोग्राम को छोड़ के भी इसे देख रहे होते हैं कि अदी सायरा इसको किस खूबसूरती से अंजाम दे रही हैं। जब संजीदा मौज़ू आता है तो आपका एक संजीदा रवैया होता है, हसास मौज़ूआत पे हसास अंदाज़ होता है। जब खुशी के माहौल आते हैं तो फिर आपने उसको वैसे ही अंजाम देना होता है। आज के दिन यकीनन यौम अली हज़रत अली करमुल्लाह वजह से मंसूब है और क्या ही खूबसूरत अंदाज़ से आपने आज प्रोग्राम में आपके फ़ज़ाइल और आपके मनाक़िब का ज़िक्र किया। एक ऐसी शख्सियत जिसको आप कहें कि इमामुल मुत्तक़ीन, सय्यदुल वसीन, अमीरुल मोमिनीन और सच्चे आशिक रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। मुझे याद पड़ता है कि हज़रत अब्बास जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चचा हैं, ये फरमाते हैं कि दो लोग हैं जो रिसालत माब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ नमाज़ पढ़ रहे हैं। ऐसे आलम में कभी ऐलान नबूवत नहीं हुआ है। लोग पूछते हैं अरब वाले कि ये क्या कर रहे हैं, एक सूरज का गुरूब होना, उसके बाद एक शख्स का आगे आना और फिर पीछे एक ख़ातून का और उसके साथ एक लड़के का नमाज़ पढ़ना, यानी ऐसे झुकना, ये क्या है? तो हज़रत अब्बास फरमाते हैं कि ये मोहम्मद हैं और उनके पीछे उनकी ज़ौजा खतीजा हैं और उनके साथ अली उनका भाई है। यानी जिस वक्त नमाज़ फ़र्ज़ नहीं हो रही है, ऐलान नहीं हो रहा, उस वक्त का नमाजी अली कामत फ़िक्र की इंतहा। अली है अकीदे की पहली नमाज़, अली पर्दे आदमियत का राज़। और फिर ये इश्क़ नबवी है, इश्क़ इलाही है जो बिस्तर रिसालत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर उनको ले गया, चालीस तलवारों के साए अमीन की अमानत का दिफा करते हुए अगले रोज़ तमाम अमानतें उनके अहल तक पहुंचाकर फिर एक बड़ी अमानत जिनको फ़ातिमैन कहते हैं, रिसालत माब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दुख्तर को और आपके रिश्तेदारों को लेकर मदीना मुनव्वरा पहुँचे। यहाँ एक बात बहुत ख़ास है कि रिसालत माब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब मदीने में अपना प्यारा कदम रखते हैं तो मदीने वाले खुशी से झूम उठते हैं, तलाल बदरू अलैना। मगर ये तय है कि आपने कदम नहीं रखा जब तक कि हज़रत अली मक्के से नहीं आ गए। यानी ये भी ज़रूरी है कि आज आप मदीने जाएं तो इश्क़ अली दिल में बसा के लेके जाएं, ये सुन्नत पैगंबर है। और अली आप पे हमारा सलाम हो आपकी मोहब्बत के साथ। यहाँ तक कि मस्जिद नबवी में रिसालत इमाम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी जो अपना खूबसूरत सा घर बनाया उसमें हज़रत अली के दरवाज़े को और अपने दरवाज़े को खुला रखा, यहाँ तक कि तमाम असहाब के दरवाज़े के बंद होने का भी हुक्म आ गया, मगर इन दो दरवाज़ों को कभी बंद नहीं किया गया। ये भी फरमाया गया कि अना मदीनतुल इल्म व अली बाबिहा, मैं इल्म का शहर हूँ और अली उनका दरवाज़ा है।
अली दरवाज़ा।
एक जगह पे दार हुआ के भी जुमला इस्तेमाल हुआ है, यानी ये खूबसूरती है, ये मकाम है। फिर उसके बाद ग़ज़वा बदर का भी आपने ज़िक्र फरमाया, इससे पहले प्रोग्राम सत्रह रमज़ान के गुज़रा। शजा, दिलेर, बावफ़ा, बहादुर, मर्द, रजुल, ये तमाम अलक़ाबात आपके हैं। जब जनाब हज़रत अमीर हमज़ा रज़ी अल्लाह अन्हो मैदान में उतर रहे हैं, उनके दाएँ जानिब हज़रत अली करमुल्लाह वजहो और बाएँ जानिब अबू उबैदा बिन जर्राह हैं, तो सत्तर के करीब जो कुफ़ार वासिल जहन्नुम हुए उनमें से पैंतीस के करीब कमो बेश वासिल जहन्नुम करने वाले हज़रत अली करमुल्लाह वजहो थे, जिन्होंने अकेले इन कुफ़ार का मुकाबला किया और इनको जहन्नुम की तरफ भेजा। यही नहीं, उसके बाद खैबर, खंदक, ओहद की तमाम ग़ज़वात आपकी बहादुरी की खूबसूरत मिसाल हैं। मगर एक अजीब बात यह है कि इन तमाम कामयाबियों को समेटते हुए रिसालत मआब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मिली हुई, उनकी निस्बत से हासिल हुई हुई तमाम कामयाबियों को, ज़फ़रयाबियों को समेटते हुए आपने कभी ऐलान नहीं किया कि मैं आज कामयाब हो गया।
हाँ सुभान अल्लाह
यहाँ तक कि जनाब सैयदा फ़ातिमा सलामुल्लाह अलैहा के साथ आपका अक़द हो गया, हसनैन करीमैन जैसी औलादें हैं, और अब अंदाज़ा लगाइए कि जो जन्नत जिस पे जाने के मुसलमान ख्वाहिशमंद हैं, मैं और आप, ये सारी जन्नत तो उनके घर में मौजूद है। हसनैन जन्नत के जवानों के सरदार, सैयदा फ़ातिमा जन्नत के ख़वातीन के सरदार, तो सारी जन्नत के होते हुए भी कभी आपने ये नहीं कहा कि अब मैं कामयाब हो गया, जन्नत तो मेरे घर में है। मगर हाँ, जब शहादत की पहली ज़रबत उन्नीस रमज़ान को आपके सर अक़दस पे पड़ी तो आपने फरमाया फ़ुज़्तु व रब्बिल काबा, रब काबा की कसम आज अली कामयाब हो गया। और फिर ये हमारे लिए पैगाम भी है, और मैं चाहूँगा कि हम गाहे बगाहे इसका जिक्र करें कि वो ऐसे कर्ब, अजियत, तकलीफ़ और रंज के आलम में कि जब तबीब देखने वाला कह रहा है कि इतना जहर फैल चुका है जिस्म में कि अब गुजारा नहीं है, ये पूरे कूफियों के सर पे भी मारा जाता तो सब के सब शहीद हो जाते, ऐसे आलम में वो शख्स नसीहत फरमा रहा है, क्या?
सुभान
अल्लाह अल्लाह लिल यताम, देखो मेरे बाद यतीमों को तन्हा ना छोड़ना।
सुभान
अल्लाह अल्लाह लिल जीरान, देखो मेरे बाद पड़ोसियों के साथ बेहतर सलूक करना। अल्लाह के रसूल ने ये हुक्म फरमाया कि पड़ोसियों का हिस्सा है, हक है हर चीज़ में। हमें तो यूँ गुमान होता है कि उनको विरासत में भी हिस्सा दे देंगे। अल्लाह अल्लाह लिल काबा, काबे को तन्हा नहीं छोड़ना, ऐसा ना हो कि तुम उधर जाना छोड़ दो हज पे।
सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह
इन तमाम चीज़ों को, सलात नमाज को मत छोड़ना, सयाम, इन तमाम चीज़ों की। और फिर एक खूबसूरत जुमला, कूनू लिज़्ज़ालिमीना खसमन, ज़ालिम के हमेशा मुकाबले में खड़े रहना, वली मज़लूम औनन, और मज़लूम की मुआवनत में खड़े होना।
सुभान अल्लाह
कभी ऐसा ना हो कि मज़लूम मेरा दुश्मन भी क्यों ना हो, लेकिन अगर वो मज़लूम है उसको बोलूँ नहीं मैं आपकी मदद नहीं कर सकता, मैं करूँगा आपकी मदद क्योंकि हज़रत अली ने फरमाया।
सुभान
तो आपकी आज वसीयत का भी हम जिक्र करेंगे और ज़ाहिर है ये सब मालूमात की चीज़ें हैं जिसको हम गाहे बगाहे नशर करेंगे। आपकी इजाज़त से हम आज सवाल जवाब का सिलसिला शुरू करेंगे।
बिल्कुल बिल्कुल
बड़ा दिन है और बड़ी ज़िम्मेदारी है, और जब हम कहते हैं कि हज़रत अली इल्म के दरवाज़ा है तो आज फिर हमें इल्म ही तकसीम करना है।
बिल्कुल
तो आपके पास सवालात हैं, आज जो हमारी टीम हमारे पास है इनके पास जवाबात हैं।
बिल्कुल। जी।
Team A, team B, team C. मेरे ख्याल से सबसे पहले अपना तारुफ करवा दें टीम ए में।
जी।
जवाद अहमद। टीम बी से?
अली हसन।
अली हसन। और टीम सी से?
मोहम्मद हुज़ैफ़ा।
मोहम्मद हुज़ैफ़ा। तो हम आगाज़ करते हैं टीम ए जवाद से। अदी आपसे सवालात पूछेंगी, हम मार्क्स काउंट कर रहे होंगे साथ साथ, और मुझे यकीन है कि बहुत मज़ा आएगा।
इंशाअल्लाह। जी, ॾाढियूं सुठियूं एॾियूं प्यारियूं ॻाल्हियूं, जंहिं में ॻाल्हियूं ई हलंदियूं आहिनि त यकीन कयो त चवंदा आहियूं त उहो जेको समा ॿधिजी वेंदो आहे त पोइ त दिलि चवंदो आहे हेॾां खां होॾां न थियूं, पर लाज़मी आहे हिकिड़ो सेगमेंट आहे, उन सिस्टम सां बि हलणो पवंदो आहे असांखे। सो मेरा पहला सवाल टीम ए से है कि पाकिस्तान बनने के वक्त मुल्क में कितनी फैक्ट्रियाँ थी? Number one forty four, number two fifty five, number three thirty four और नंबर फोर ट्वेंटी फोर।
Forty four.
Forty four इन्होंने जवाब दिया है।
जवाब जो है गलत।
गलत जवाब पहला ही सवाल गलत जवाब में तब्दील हो गया।
जी बिल्कुल। अच्छा, सवाल नंबर दो है कि मंगला डैम किस दरिया पर तामीर हुआ? नंबर वन दरिया सिंध, नंबर दो जहलम, नंबर तीन रावी और नंबर चार सतलज। सतलज।
हम्म। मंगला डैम किस दरिया पे तामीर हुआ?
ऑप्शन रिपीट
दरियाए सिंध, दरियाए जहलम, दरियाए रावी और दरियाए सतलज।
दरियाए सिंध।
दरियाए गलत जवाब, जहलम है इसका जवाब।
सिंध।
उससे पहले कहा था थर्टी फोर और ये जहलम। अच्छा, पाकिस्तान वर्ल्ड कप हॉकी कितनी मर्तबा जीता गया है? और दो दफ़ा, पांच दफ़ा, चार दफ़ा, तीन दफ़ा।
पाँच दफ़ा।
जवाब फिर गलत।
एक बार फिर से गलत। भाई हॉकी तो हमारा कौमी खेल रहा है और हमें हॉकी से बड़ी उनसियत है।
उनसियत है। और ये सवाल हमारे तीन हो चुके हैं इनसे, और अब हम इनसे चौथा सवाल करेंगे और वो ये है कि पाकिस्तान क्रिकेट टीम ने सबसे पहला दौरा किस मुल्क का किया?
जी।
America, England, Australia, Bangladesh.
England.
जवाब सही है, यानी कि एक जवाब <laughs> अल्हम्दुलिल्लाह आपने सही दिया।
आके इनको
जी। सवाल नंबर पाँच है, पाकिस्तान का दूसरा बड़ा शहर कौन सा है? लाहौर, कराची, रावलपिंडी, पेशावर।
लाहौर।
जवाब सही है।
वाह भाई, पांचवा भी
चले जी, आपके दो सवाल तो बल्कि ज़बरदस्त गए पाँच में से। चलें, ये काम तो आपने अच्छा किया जी। अब टीम
टीम बी की तरफ चलेंगे। इनके जो टीम ए है इनका स्कोर हमारे पास पाँच में से दो रहा है और अब टीम बी की बारी है। बड़े तैयार नजर आ रहे हैं, देखते हैं कि क्या नताइज आते हैं।
अच्छा, टीम बी से मेरा सवाल है कि वो कौन सा खेल है जो दुनिया में सबसे ज़्यादा खेला जाता है? फुटबॉल, क्रिकेट, टेनिस बॉल या वॉलीबॉल?
फुटबॉल।
जवाब गलत है।
बिल्कुल गलत है।
टेनिस बॉल। अच्छा जी, उसके बाद है पाकिस्तान का सबसे बड़ा, बल्कि यूँ कहे कि सब पाकिस्तान का सबसे छोटा शहर कौन सा है? मुल्तान, झेलम, इस्लामाबाद, पेशावर।
इस्लामाबाद।
जवाब गलत है, जहलम। आज तैयारी वैयारी नहीं करके आई, रोज़ा लगा है, क्या मसला है आज? आप भी लगता है क्योंकि शहादत का दिन है तो सारे सब लगता है टेंशन में आए हुए हैं।
वैसे ये झेलम जो है आपको पता है इस्लामाबाद फिर भी एक जो साउथपुर उसका पुराना नाम है वो काफ़ी बड़ा है निस्बतन झेलम के। झेलम शुरू होता है और ख़त्म हो जाता है और झेलम की चंद एक ही मशहूर शख्सियात भी हैं, आज भी आपको मालूम है कि दो तीन, मगर उसके बावजूद आपने कोशिश की, करीब करीब आप पहुँचे।
हम्म।
तीसरा
चलें जी, सवाल नंबर तीन है, पाकिस्तान का सबसे पहला ख़वातीन बैंक कब कायम किया गया? उन्नीस सौ बल्कि यूँ कहें 1989, 1965, 1939 और 1958।
ये है सही सवाल। ख़वातीन के बारे में इतना तो पता होना चाहिए ना।
89, 65, 39, 58।
65।
इतना पुराना बाद में हुआ था। चलो ठीक है, जवाब गलत हुआ। <laughs> 1989।
1989 में पहला ख़वातीन बैंक बना।
ये गलत जवाब हो गया है आपका। ठीक है जी। अच्छा जी, अब है हमारे पास तो पाकिस्तान में, ये सवाल नंबर हमारा होगा फोर।
ओके,
ये फोर यहाँ लिख दिया करें ताकि समझ आ जाए, ठीक है ना। पाकिस्तान में सबसे ज़्यादा बारिश कहाँ होती है? स्वात, गिलगित, मरी, इस्लामाबाद।
हम्म, सबसे ज़्यादा बारिश कहाँ होती है?
मरी।
जवाब सही है।
वाह वाह।
जी, पाकिस्तान का सबसे पहला रेडियो स्टेशन कहाँ है? लाहौर में, मुल्तान में, कराची में या पेशावर में?
हम्म,
पहला।
सबसे पहला रेडियो स्टेशन।
सोचिए सोचिए।
लाहौर।
जवाब गलत है, कराची में। आप कराची में रहते हैं, आपको पता है कितना अवेयरनेस आई हुई है कराची में, फिर भी आपको याद नहीं है।
वो आपने सुना भी होगा, एक गाना चलता था, आओ बच्चों सैर कराएं तुमको पाकिस्तान
पाकिस्तान की, देखिए
तो उसमें बीच में वो बताते थे।
हम्म।
बल्कि एक और था रेडियो, क्या बंदर रोड से किमाड़ी चली रे मेरी घोड़ा गाड़ी।
घोड़ा गाड़ी, हाँ, क्योंकि गाय बगाए तो रिपीट होती रहती हैं ये चीज़ें। अच्छा, ये हमारे इनके मेरे ख्याल से एक, ये पांचों सवाल पूरे हो चुके हैं। अब टीम सी से आप करेंगे?
टीम सी से आपकी इजाज़त हो तो मैं करूं?
करें, बिल्कुल।
बिस्मिल्लाह। टीम सी आप तैयार हैं? होशियार हैं? बेदार हैं? चलें ठीक है।
घोड़े पे सवार हैं।
<laughs> चलें, पाकिस्तान की सबसे बड़ी कोयले की कान कहाँ है? ऑप्शन वन मरी, क्वेटा, मानसेरा या एबटाबाद।
पाकिस्तान की सबसे बड़ी कोयले की कान, मरी, क्वेटा, मानसेरा या एबटाबाद। इन दी हुई ऑप्शंस में से, ये जो चार मैंने आपके सामने शहरों के नाम लिए हैं, इनमें से सबसे बड़ी कहाँ पर है?
एबटाबाद।
गलत जवाब, क्वेटा है सही जवाब।
हम्म।
ओके, आगे बढ़ते हैं। पाकिस्तान का सबसे बुलंद तरीन पहाड़ कौन सा है? ऑप्शन वन के टू, नांगा पर्वत, काराकोरम या हिंदू कश।
के टू।
वाह भाई वाह, बहुत अच्छे।
ज़बरदस्त।
के टू, ज़बरदस्त, फर्स्ट क्लास, ये सही जवाब था। और तीसरा सवाल इनसे हम पूछेंगे, देखते हैं इसमें इनका क्या जवाब आता है। पाकिस्तान का सबसे पहला टीवी स्टेशन कहाँ वाक़ है? ऑप्शन वन कराची, लाहौर, इस्लामाबाद या पेशावर।
कराची।
गलत जवाब।
हम्म।
रेडियो कराची में है और टीवी स्टेशन लाहौर में है। ऐसे चला है हमारा निज़ाम।
वही मैं सोच रही थी कि जहाँ कराची कहना था वहाँ लाहौर कह दिया, जो लाहौर कहना था तो वहाँ कराची कह दिया आपने।
<laughs> चौथा सवाल आपसे पूछते हैं, पाकिस्तान का सबसे बड़ा म्यूजियम कहाँ वाक़ है? चार शहर हैं, उनमें से एक का इंतखाब आपने करना है। फैसलाबाद, लाहौर, सरगोधा या कराची।
कराची।
ओके, ज़बरदस्त, सही जवाब, बहुत अच्छे। इस बार इनका कराची सही चल गया है।
<laughs> इस बार दुकान सही बैठ गया यूं कहें।
हाँ बिल्कुल सही है। चलें जी, आखिरी सवाल है, पांचवा सवाल है इस राउंड का। पाकिस्तान का सबसे बड़ा हॉकी स्टेडियम कहाँ है? ऑप्शन वन कराची, लाहौर, इस्लामाबाद या पेशावर।
लाहौर।
लाहौर सही जवाब, बहुत अच्छे।
सही जवाब माशाल्लाह से, जैसे तीन जवाब सही दिए हैं ना, तीन।
आगे बढ़ना चाहिए।
हाँ अभी भी और आगे भी जाना है।
हम्म, सितारों से आगे जहां और भी हैं, अभी इश्क के इम्तिहान और भी हैं, और सवालात अदी के हाँ और भी हैं, अभी रैपिड फायर और भी हैं।
हम्म सही भी है और भी है। हाँ मेरे पास अच्छा ओए होए रैपिड रैपिड फायर तो आप अच्छे करते हैं, बड़े मज़े से करते हैं।
चलें, ज़बरदस्त। इतनी इतनी जल्दी भी क्या है वैसे, इनसे ये पूछ लेते हैं, इन बच्चों से ये पूछ लेते हैं कि आप लोगों ने तैयारी वैसे कहाँ से की है, कितने टाइम में की है, और वैसे यूजुअली आप क्विज़ में पार्टिसिपेट करते हैं तो मुताला करते रहते हैं?
ये ले। हाँ हाँ।
आप बताएं।
क्विज़ में पहली मरतबा है।
पहली दफ़ा है। अच्छा, वैसे क्या मशगूलियात हैं आपकी?
तकरीरी मुकाबले में जाते हैं।
हम्म
ज़बरदस्त। आप पढ़ते हैं क्विज़ वगैरह के हवाले से,
पहली मरतबा।
किताबों के अलावा? चलें, अच्छा मैं एक मज़े की बात बताऊं आपको, वो
जी।
हम्म
बच्चे जो सिर्फ अपने स्कूल, कॉलेज, यूनिवर्सिटी की किताबें पढ़ते हैं, जो बहुत अच्छी बात है, लाजमी है कि वो रोज़ाना का अखबार पढ़ें, और फिर एक किताब है who is who what is what, ये लाजमी पढ़ें, इससे आपको मालूमात मिलती है दुनिया भर की।
सही।
फिर कुछ ऐसी चीज़ें जिनको हम कहते हैं इंसाइक्लोपीडिया से जुड़ी हुई हैं, बहुत ज़रूरी है कि आप इन मालूमात से आगाह रहें, आशना रहें।
हम्म
बल्कि हम तो मदरसे में ये भी कहते हैं कि अल इल्म इल्मान, दो किस्म के इल्म होते हैं। तो ये जो इल्म दुनिया वाला हिस्सा है ये दीगर चीज़ों से आपको मिलता है अगर आप एक दीनी इल्म को हासिल कर रहे हैं इसके साथ साथ। तो हम चलते हैं रैपिड फायर की तरफ, और हमने बड़ा ठहर ठहर के साथ इनसे सवाल जवाब पूछने हैं। यदि आपकी इजाज़त से हम पहला फायर मारें, रैपिड फायर होगा।
जी बिल्कुल बिल्कुल।
जो इसमें यह है कि आपको पता है जो पहले जवाब दे दे, तो मैं आपकी तरफ देखूंगा हसरत भरी निगाहों से और आप मुझे देखेंगे जुर्रत भरी निगाहों से। जो पहले जवाब दे दे। पहला सवाल है, दुनिया का सबसे बड़ा बर आज़म कौन सा है?
एशिया।
एशिया।
हाथ खड़ा करें, इस तरह पता नहीं लगेगा मुझे। मैं दोबारा पूछता हूं, जिसका हाथ पहले दिख गया दी सायरा को, जिससे आप कहें उससे हम पूछेंगे। दुनिया का सबसे बड़ा बर आज़म कौन सा है? किसे पता है?
तो तीनों ही तकरीबन साथ बीच में उनका हाथ।
तीनों को ही पता है। बी क्या जवाब है?
एशिया।
एशिया सही जवाब है, नोट कर लें जी, बी का आंसर बिल्कुल ठीक है। दूसरा सवाल, जिसको आता है हाथ खड़ा करेगा, कौन सा परिंदा हवा में खड़ा हो सकता है? हाँ, भाई गलत जवाब है।
हंस।
हाँ भाई, ऑप्शन दो, बी और सी के लिए ऑप्शन है फाख्ता, कबूतर, बाज या शिकरा। हवा में खड़ा हो जाता है वो, जैसे रेड सिग्नल नहीं होता, गाड़ी आगे नहीं जाएगी। हाँ, बाज गलत जवाब।
बाज।
तो अब तो कोई ऑप्शन ही नहीं बचा। <laughs> अब तो मेरा जवाब सही लिख दें, शिकरा। किसी ने जवाब नहीं दिया इसके ऊपर और दो लोगों ने गलत जवाब दिया। तीसरा सवाल है दी सायरा वो कौन सा मुल्क है जहां दरिया ही नहीं है?
जी, हम्म।
दरिया ही कौन है? दरिया ही नहीं है। तो कोई बताए, ऑप्शन मैं आपको दूंगा, अफ्रीका, कुवैत, चीन या मिस्र। जी, कुवैत सही जवाब। टीम सी ने आंसर दिया है और बिल्कुल सही जवाब दिया है, कुवैत। ये कैसे पता आपको, गए हैं कभी?
किसी क्विज में सुना था।
अच्छा, जबरदस्त, बहुत अच्छा। देखिए, इसे कहते हैं सुनो, कान लगाए रखो, सुनने से भी मालूमात में इजाफा होता है।
बिल्कुल, ये बिल्कुल वाकई आजमाई हुई बात है, बिल्कुल।
और आप यानी आप यूं ना समझें कि कोई टीवी का प्रोग्राम चल रहा है और आपने कहीं और तवज्जो दे रखी है, मगर अगर वो सुन भी रहा पर है ना, तो एक दिन आपको इन्फॉर्मेशन
क्लासरूम के अंदर आप हैं और आप समझ रहे हैं कि आपकी तवज्जो नहीं है, फिर भी आपको उस वक्त पता चलेगा जब आपका एग्ज़ाम आ रहा हो और वही सवाल आए, तो ना चाहते हुए भी वो चीज़ें दिमाग में गूंज रही होती है, कानों में वो आवाज़ आ रही होती है, ये ये पॉइंट सर ने कही थी। अगर उसको जोड़ जोड़ के भी हम लिखते हैं तो हमारा जवाब इतना आ जाता है जितने में पासिंग मार्क्स मिल जाने चाहिए। और ये मेरे साथ एक बार रियल में हो चुका है, तवज्जो नहीं थी फिर भी, क्योंकि रूम के अंदर तो हम मौजूद थे ना, उसका फर्क पड़ता है।
बिल्कुल तो PTV National जो लोग देख नहीं पा रहे, इधर उधर काम में लगे हुए, सफाई कर रहे हैं, वो कम से कम सुनते जरूर हैं,
सुनते जरूर हैं, इसमें कोई शक नहीं।
और लाइव स्ट्रीमिंग भी चल रही है PTV National की हमारे डिफरेंट सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स के ऊपर, तो आपको हम कहीं जाने नहीं देंगे। सुने आप, सुने। अगला सवाल आप सुने और उसका जवाब दें। वो कौन सा जानवर है जो गर्दन नहीं मोड़ सकता? हाँ बी, टीम बी।
शुतुरमुर्ग।
वाह, शुतुरमुर्ग गर्दन ही नहीं मोड़ सकता। ये तो ऐसे मोड़ लेता है वो कि पता भी नहीं चलता। मेरे ख्याल है कि आप इस वाले सवाल में खामोश रहेंगे क्योंकि आपने जवाब दे दिया, बाकियों के लिए मैं ऑप्शन दे देता हूँ। तो वो कौन सा जानवर है जो गर्दन नहीं मोड़ सकता? इसमें ऑप्शन है खरगोश, मेंढक, कछुआ या मछली? हाँ टीम ए।
मेंढक।
मेंढक सही जवाब है।
ज़बरदस्त।
गर्दन मोड़ ही नहीं सकता वो, बल्कि अदी
यूं नहीं कर सकता, यूं छलांगे मारता है।
मैं ये मैं आपसे इसके अलावा पूछ रहा हूँ, मेंढक को सिंधी में क्या कहते हैं?
टड्डू।
<laughs> कहता है डड्डू।
क्या बोलते हैं?
डड्डू।
डे।
डेडू।
अब ये बोल के दिखाओ।
बोलो डे।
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 डर।
डर।
हाँ
डे डर।
दे डर।
डेडर दादो डिंगो आहे हैं, ये वाला बोलना है।
बोल दिया। डिंगो आ, वाकई डिंगो हूंदो आ।
<laughs> सही है जी।
दे डर।
तो फिर डेडर से आगे चलते हैं हम। दुनिया की सबसे खूबसूरत बंदरगाह कहाँ है? Option one London, New York, Karachi या सिडनी। बी ने पहले हाथ उठाया, बी आप जवाब दें।
कराची।
कराची की सबसे खूबसूरत बंदरगाह है। एक काम करो, तुम वहीं पे एक मकान ले लो। सिडनी सही जवाब है। वैसे ये खूबसूरत इनकी नज़र का कमाल है कि इनको अपने मुल्क की बंदरगाह खूबसूरत नज़र आती है। ये भी एक हुस्न नज़र है।
चलिए अच्छी बात है, ये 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 सही।
I appreciate it, गुड. इसीलिए इसको बंदरगाह कहते हैं। चलें जी, अगला सवाल है, एक मच्छर की मुद्दत हयात कितनी होती है? पहला ऑप्शन तीन दिन, सात दिन, पंद्रह दिन या दस दिन। टीम ए सात दिन सही जवाब।
सात दिन।
वाह, लगता है मच्छर के साथ जिंदगी गुजारी, एक पूरा हफ्ता आपने एक मच्छर के साथ गुजारा है। गुड। अगला सवाल है, वो कौन सा मुल्क है जहां सबसे ज्यादा जलजिले आते हैं? पहला ऑप्शन है जापान, ऑस्ट्रेलिया, यूरोप या अमेरिका।
अभी सुस्त बड़े, हाँ चले बी।
बी जापान सही जवाब है।
जापान।
हाँ वाह, चले अच्छी बात।
बेहतरीन, जलजिले आते हैं,
ये एक तुक्का मारा था मुझे, मेरे ख्याल से नहीं ये मालूम था।
मालूम।
बड़े इत्मीनान से जवाब हाथ उठा के दिया है, बड़े सुनने के लिए। सवाल पे नहीं याद आया कि मुझे जवाब आ जाएगा।
चलें जी, अगला सवाल पूछते हैं, अदी सायरा पूछेंगी। ये वाला सवाल है,
दुनिया का सबसे बड़ा अस्पताल कहाँ है?
सबसे बड़ा अस्पताल कहाँ है? ऑप्शन है ताइवान, चाइना, रूस या अमेरिका। जी ए आ नहीं, गलत जवाब।
चाइना।
जी कोई और बताना चाहता है?
अमेरिका।
अमेरिका गलत जवाब।
ताइवान।
तो फिर तो ला नहीं नहीं ताइवान हम नहीं मान सकते क्योंकि ऑप्शन तीन थे, हमें पता है वही ऑप्शन आना था।
ताइवान सही जवाब है। हम नहीं मानेंगे, हम नहीं मानेंगे, हम नहीं मानेंगे।
एक रहता है, रूस रहता है।
रूस रहता था लेकिन हम नहीं मानेंगे, नहीं मानेंगे।
अच्छा रूस रहता है तो फिर नहीं मानेंगे।
वो दो ऑप्शन तो कैंसिल हो गए ना बेचारे के।
चलो अच्छा चलो ठीक है ठीक है।
बहरहाल ये कि ताइवान में इस वक्त दुनिया का सबसे बड़ा अस्पताल मौजूद है। आ, अगला सवाल है और फिर शायद ये इख्तितामी सवालात हमारे पास है, सेकंड लास्ट। दुनिया का सबसे ज़्यादा सोना कौन सा मुल्क है जिसके पास है, निकलता जहां से है? पहला ऑप्शन है अमेरिका, चाइना, अफ्रीका या इंग्लैंड। सबसे ज़्यादा सोना वहां से निकल रहा है। टीम ए
अफ्रीका।
अफ्रीका का तो मैंने नाम ही नहीं लिया था।
ऑप्शन रिपीट कर दीजिए वो।
हाँ रिपीट करता हूँ, अमेरिका, चाइना, अफ्रीका, लिया, अब लिया इंग्लैंड।
तो फिर गलत हो गया। हाँ भाई कोई बता सकता है?
चाइना।
चाइना, सही जवाब।
हाय ज़बरदस्त ज़बरदस्त।
चाइना में सबसे ज़्यादा सोना निकल रहा है भाई, ज़बरदस्त।
चलें जवाब सही दे दिया।
और ये आखिरी सवाल है आपका, दुनिया में सबसे ज़्यादा बोले जाने वाला कौन सा नाम है? वो नाम जो दुनिया में सबसे ज़्यादा बोला जाता है। बी ने पहले हाथ उठाया।
मोहम्मद।
मोहम्मद, सही जवाब।
हाय माशा ज़बरदस्त ज़बरदस्त।
वाह, वो क्या खूबसूरत सा शेर है कि ज़ाहिर हो तो हर बर्ग गुले रंग तेरी खुशबू, गायब हो तो दुनिया को सरापा नहीं मिलता।
वाह।
वो इस्म के जिस इस्म को लब चूम ले हर बार, वो जिस्म के सूरज को भी साया नहीं मिलता।
नहीं मिलता।
तो कितना प्यारा नाम है और वाकई दुनिया में सबसे ज़्यादा बोले जाने वाला ये नाम है मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम।
सुभान अल्लाह ज़बरदस्त।
यहाँ पे कितनी खूबसूरत सी तस्वीर है सारा की आप देखें, और इस तस्वीर की वजह से बच्चे हार जाते हैं क्योंकि इसके पीछे सवालात होते हैं और उसका जवाब इनको नहीं मिल पाता है। तो अब हम इनके मार्क्स टोटल होने देंगे, साथ साथ हम नताइज की तरफ भी आएंगे। मगर एक नतीजा जो आज हमें मालूम हुआ वो ये कि बच्चे पढ़ते हैं और हमें लगता है कि ये सब मालूमात इंसान के इल्म में इजाफ़ा करती हैं।
हम्म हम्म हम्म
कुरान भी ये हुक्म देता है कि आप दुनिया भर में सफ़र करें, सैर करें, सीरू फिल अर्ज़, इबरत भी हासिल हो, इल्म भी हासिल हो साथ साथ।
हम्म।
और आज जिस शख्सियत का दिन है ना अदी सायरा, जिनको हम कहते हैं हज़रत अली करमुल्लाह वजह, इल्म की दुनिया का बादशाह वो है।
बादशाह
मैं एक प्यारा सा जुमला कहना चाहता हूँ, मदारिस के तलबा भी यहाँ बैठे हुए हमारे शेख हैं बहुत प्यारे मुफ्ती सईद खान साहब, और इनका इदारा है बहुत खूबसूरत सा नदवा लाइब्रेरी के नाम से।
हम्म।
तो इनके साथ गुफ्तगू हो रही थी तो एक तालिब इल्म ने सवाल आके पूछा कि इल्म की दुनिया में जो मुतलाशी अफराद हैं, जो असहाब हैं, यानी साहब कराम रिज़वान ताला अजमईन, उनमें से अब्दुल्ला इब्न मसूद रज़ी अल्लाह अन्हु का बहुत बड़ा नाम है और वाकई अल्लाह के रसूल ने उनको दुआ दी है। क्या उनकी फ़िक़्ह, क्या उनके अहकाम और क्या उनकी तफसीर और फिर क्या उनका इल्म का जो तकसीम करने का अंदाज़ है। तो किसी तालिब इल्म ने पूछा कि हज़रत अब्दुल्ला इब्न मसूद के मुकाबले में हज़रत अली का क्या मकाम है इल्मी नौइयत से। तो मुफ्ती साहब के जुमले बहुत प्यारे हैं कि अल्लाह अकबर, कुरान में एक जगह पे आया है जब अल्लाह ताला ने सबसे पहले रूहों से ख़िताब किया तो फरमाया अलस्तु बिरब्बिकुम, क्या मैं तुम्हारा रब नहीं हूँ? तो जवाब ये आया, यानी कौलु बला, आप हमारे रब हैं। ये पहला जुमला था जो किसी रूह ने सुना होगा, यानी जो कुरान के अंदर वाज़े तौर पे आया। तो मुफ्ती साहब ने कहा कि हज़रत अली से किसी ने पूछा कि आपको बचपन से याददाश्त कहाँ से, कौन सा वाक़या याद है, किस उम्र से आपको याद है, नहीं वो कौन सा वाक़या है जहाँ से आपको चीज़ें याद हैं? तो आपने फरमाया अलस्तु बिरब्बिकुम से, जब अल्लाह ने फरमाया कि क्या मैं तुम्हारा रब नहीं हूँ, तब से मेरी याददाश्त है। ये बहुत बड़ी बात है और उनका ये कहना ज़ाहिर एक मुस्तनद बात और ख़ूबसूरत तरीन बात मुझे लगी।
सुभान अल्लाह
आपका हाफ़िज़ा, आपका इल्म, आपकी दिलेरी, आपकी बहादुरी, आपकी शजाअत, आपका सब्र, आपका हिल्म, यहाँ तक कि रिसालत माब के लिए कहा गया वो इल्म के कुरान तेरी इतरत का कसीदा, वो हिल्म के दुश्मन को भी उम्मीद करम है, वो सब्र के शब्बीर तेरी शाख समरदार, वो ज़ब्त के जिस ज़ब्त में इरफान उमम है।
आह सुभान अल्लाह
तो ये घराना ही इतना प्यारा है, एक एक मोती, एक एक हीरा हमारा कीमती है।
इसमें कोई इन में को शक कोन्हे। जी चवंदा आहिनि त अगरि इनाम जे अगरि इनाम मिलण खां पहिरीं तव्हां ॿिए साम्हूं वारे जो शुक्रिया अदा करे छॾियो, महिरबानी करे छॾियो, त यकीन कयो त उनजो हौसलो बुलंद थी वेंदो आहे। इहो हज़रत अलीअ जो क़ौल आहे त कोशिशि कयो त जीअं चवंदा आहिनि न नबी त जंहिं अगरि कंहिंजी मज़दूरीअ खां पहिरीं पसीनो सुकण खां पहिरीं अगरि हुनजी मज़दूरी हुनखे मिली वञे त केॾो न त ख़ुशि थींदो आहे। त उहो ई हिकु मिसाल आहे। सो हींअर असां थोरी नंढड़ी साई ते था वञूं, वरी वापसि था अचूं। जी welcome back. रहमतुनि जो महीनो, बरकतुनि जो महीनो ऐं उहो महीनो जेको जेतिरे पंहिंजे गुनाहनि जी माफ़ी घुरंदव ओतिरो ई आसानियूं अलाह साईं पैदा कंदो। ऐं पंहिंजो हज़रत मुंहिंजे ख़्याल सां तव्हां ॿुधायो त वधीक सही आहे। हा
जी अदी, जेको अॼु ॾींहुं आहे हज़रत अली करमल्लाह वजहो जो, परवरदिगार का बड़ा ख़ास करम है।
हम्म।
आ, मेरे ख्याल है कि आज के दिन को आपकी इल्मी फ़साहत और बलागत के साथ भी हमें बहुत कुछ लेना चाहिए।
हम्म। बिल्कुल।
फरमाया गया कि फ़साहत और बलागत में आपको एक मलका हासिल है। जब आप ख़ुद बात इरशाद फरमाया करते थे तो लोग तवज्जो के साथ सुना करते थे। लहजा भी इतना खूबसूरत, अल्फाज का इंतख़ाब भी इतना खूबसूरत।
माशाअल्लाह।
ख़ुद आपने अपने कलाम में नसीहत करते हुए बताया कि अन्नल क़ुलूबु तमलाउ कमा तमलाउल अबदान, जिस्म भी थक जाते हैं, दिल भी थक जाते हैं जैसे जिस्म थक जाया करते हैं।
बिल्कुल।
तो जैसे कि जिस्म थकते हैं, दिल थकते हैं, क्या करें फिर उनको तवाना करने के लिए? फ़ब्तगू लहा लताइफ़ुल हिकमा, तो उसके लिए तलाश करें वो खूबसूरत लतीफ़ जुमले, वो हिकमत की बातें कि जिनके ज़रिए दिलों को सुकून मिलता है, इत्मीनान मिलता है।
बिल्कुल, ॾाढी सुठी ॻाल्हि।
तो
जी बिल्कुल, तव्हां ॻाल्हि खे कंटिन्यू कयो।
आपकी इजाज़त से हमारे पास अभी क्योंकि नतीजा बराबर बराबर चल रहा है, तो इसकी वजह से हम लोग क्वेश्चंस पूछेंगे, तीन चार पांच रैपिड फायर सवालात करेंगे और उसमें हमारे पास क्लैरिटी आ जाए कि कौन विनर है आज जो है वो वाज़े विनर है।
हम्म। हम्म। बिल्कुल, रैपिड फायर कर लें आज आप।
तो आपकी इजाज़त से।
हालांकि ना, हाँ बिल्कुल, तो मैं चाह रही हूँ कि रैपिड फायर होंगे तो मज़ा आएगा।
बहुत आसान सवाल है, आप में से जो जवाब जानता हो वो खाली हाथ खड़ा करे, अदी सारा उसका इंतखाब करेंगे, हम उसी से पूछेंगे। एहराम मिस्र कहाँ है?
<laughs>
ए टीम ए जी,
इजिप्ट मिस्र।
इजिप्ट मिस्र में, जाहिर सी बात है, कोई बात नहीं, बेहतरीन।
आप फिर दूसरे से पूछते हैं।
आपके पास इसके अलावा जवाब है कोई? क्या?
काहिरा।
वाह, इन्होंने कहा कि मिस्र के शहर कायरा में है। तो अगर एक पॉइंट में पॉइंट वन का इजाफा हो सकता है तो इनके लिए कर दीजिएगा, इससे ज़्यादा नहीं है।
ठीक है, ठीक है।
ठीक है, अगला सवाल है, ट्रायंगल की कितनी साइड होती हैं?
हम्म।
ए तीन साइड होती हैं, वाज़े है, क्लियर है।
तीन।
इसके अलावा कोई जवाब है? नहीं, ओके ओके। अगला सवाल है, वो कौन सा सुपर हीरो है जो बिल्डिंग फलांग सकता है? हाँ, स्पाइडरमैन। सी बिल्कुल सही जवाब। ऐसा वैसा होता नहीं है <laughs> लेकिन चलें, सुपर हीरो बनाया हुआ है तो ठीक है। सोलर सिस्टम में किस सैयारे के गिर्द रिंग है? मुश्किल सवाल है। ए बिल्कुल सही जवाब, सैटर्न के करीब रिंग है, इसके गिर्द यही सिलसिला है।
सैटर्न।
और फिर आखिरी सवाल है, कैंगरो का घर कौन सा मुल्क है? हाँ, तीनों ने, आप इंतखाब करके बताएं।
तीनों ने साथ ही उठाया। मैं कहती हूँ कि <laughs> दूर से ही हो रहा। मैं ये चाह रही हूँ कि आप तीनों से पूछें, जवाब बाद में बताएं, ताकि हमें पता चले कि किसका सही है किसका गलत।
अच्छा भाई, तीनों में से पहले टीम ए बता दे,
हम्म
ऑस्ट्रेलिया, ऑस्ट्रेलिया।
बी बता दे, सी बता दे, अब आप बता दें <laughs> क्या करना है।
तीनों को नंबर दे ही देते हैं, आज थोड़ा चेंज होना चाहिए।
तीनों को एक एक मार्क, तीनों को एक एक मार्क्स दे दिए।
इतनी मासूमियत से वो हाथ खड़ा करके यूं कर रहे हैं, मैं कहा चलो आज नंबर दे ही देते हैं अगर सही है तो।
चलें जी, तो इसके साथ साथ हमारे सवालात का सिलसिला ख़त्म हुआ, नताइज आएंगे, हम आपको सुनाएंगे। तो मैं अदी सारा आपसे ये जिक्र कर रहा था कि इतना कुछ है, हम हम लोग जो सुपर हीरोज़ की बात करते हैं ना, हज़रत अमीरुल मोमिनीन हज़रत अली करमल्लाहु वजहो की ज़ात में इतना कुछ है सीखने वाले के लिए।
जी बिल्कुल।
आप अपने बच्चे को चाहेंगे ना कि वो अच्छा तालिब इल्म बने, आप उसे अली पढ़ाएं।
हाँ सुभान अल्लाह,
आप चाहेंगे ना कि वो अच्छा साबिर बने, आप उसे अली पढ़ाएं। आप चाहेंगे ना कि वो बहादुर बने, आप उसे अली पढ़ाएं। आप चाहेंगे कि वो रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का अताअत गुजार अच्छा सच्चा आशिक बने, आप उसे अली पढ़ाएं।
हाँ हाँ हाँ,
आप ये चाहेंगे ना कि वो अच्छा शौहर बने, आप उसे अली पढ़ाएं। आप चाहेंगे कि वो अच्छा बाप बने, हसनैन करीमैन की परवरिश करने वाला, आप उसे अली पढ़ाएं। यानी ये मिजाज है कि परवरदिगार ने अपने रसूल की जिस तरह से तरबियत फरमाई, रिसालत माब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खूब उसी अंदाज से अपने प्यारे भाई की तरबियत फरमाई।
वाह वाह वाह, हम्म सही,
और ये रिश्ता ख़ास हम ख़ास है। हम जब आपकी वसीयतों का जिक्र कर रहे थे तो मैं एक जुमला ये अर्ज़ करना चाहता हूँ कि एक ऐसा वक्त कि जब आपके कातिल को आपके सामने लाया गया, इसका नाम अब्दुर्रहमान इब्न मुलजम है, इसको इब्न मुलजम कहा जाता है।
हम्म अल्लाह
कहाँ पर आता खौफ से? मुसलमानों ने पकड़ लिया था कि अमीरुल मोमिनीन का कत्ल करने के लिए आया था ना, इसने तलवार का निशान लगाया। तो आपके सामने जब लाया गया और उस वक्त आपने इसको जाहो जलाल वाली नज़र से देखा, तो इसी असना में आपके लिए किसी चाहने वाले ने शरबत रखा कि आप प्लीज़ शरबत पिए, आपका खून बहुत बह रहा है। तो आपने वो शरबत लेके अपने कातिल को पकड़ाया और कहा ये कांप रहा है, इसे शरबत पिलाओ, इसके अंदर खौफ तारी है। और फिर ये जो तारीख़ी जुमला कहा, आज हमें इंतशार से बचाता है ये जुमला कि कितना सादिक और अमीन वो शख्स है जो कह रहा है कि ऐसा ना हो कि मेरे बाद तुम इसके टुकड़े टुकड़े कर दो, ऐसा ना हो कि मेरे बाद तुम इसके ऊपर टूट पड़ो और कहो कि अमीरुल मोमिनीन का खून किया है लिहाजा हम इसकी बोटी बोटी कर देंगे। ऐसा ना हो कि तुम इसको कत्ल करने के बाद इसके लाश को जलाओ, माज़अल्लाह, ये ऐसा कुछ करो, क्योंकि मैंने रसूल खुदा से सुना है कि ये तरीक़ेकार किसी के साथ करना जायज़ नहीं है।
जायज़ नहीं है।
और आप देखिए ये भी कितनी अफसुर्दगी है कि ख़ुद हज़रत अली करमल्लाह वजह के फ़र्जंद के साथ करबला में किस तरह का नारवा सलूक बरता गया।
सही।
यही चीज़ें जो वो गैरों के लिए बता रहे हैं उनके अपनों को सहनी पड़ी हैं।
अब वो कहा है ना कि नबी अपना हज़रत मौला मुश्किल अली कुशा के तीन उसूलों की पासदारी करो, जिसे चाहते हो उसे माफ़ कर दो, जेके चाहियो था उनखे माफ़ करे छॾियो ऐं उन खे न छॾियो जेको तव्हांखे चाहे थो, ऐं उन खां उहे ॻाल्हियूं न लुकायो जेको तव्हां ते एतबार करे थो। यानी कि टे पॉइंटूं, जेके चाहियो था उनखे माफ़ करे छॾियो, जेको तव्हांखे चाहे थो उनखे छॾियो न, ऐं जेको तव्हां ते एतबार करे थो उनजो एतबार न टोड़िजो। केॾियूं मतिलबु न त सुठियूं ऐं ज़िंदगीअ जे खे सुठे तरीक़े सां गुज़ारण जा उसूल आहिनि, जेकर इन टिनि उसूलनि ते असां थोरो अमल कयूं। चवंदा आहिनि त अलाह साईं हर इंसान में मोहबत ई प्यार भरियो आहे, छो जे का न का सिफ़त अलाह जी हुन में मौजूदु हूंदी आहे। सो इन जो ख़्यालु कयो ऐं ॿिए जो अहसासु कयो। हेॾियूं वॾियूं ॻाल्हियूं, एॾियूं मिठड़ियूं ॻाल्हियूं जेको तव्हां स्टार्ट खां वठी एंड ताईं ॿुधंदा आया आहियो, कहिड़े न त सुठे तरीक़े सां वरी जेको आहे अवैस रबानी आया ऐं उन्हनि बि तव्हांखे वज़ाहत ॾिनी, जीअं जेको आहे मुफ़्ती साहिब तव्हांखे ॾिनी, वरी ओड़े ई तरीक़े जी वज़ाहत तव्हांखे हिननि बि ॾिनी। ऐं उन्हनि जी जेकी पैरवी कंदे अगरि असां पंहिंजी लाइफ खे उन ख़ूबसूरतीअ सां गुज़ारियूं त यकीन कयो असांजा इलाही मसइला, इलाही मुश्किलूं त इते ई दूर थी वञनि, ख़तमु थी वञनि। सो
असांजी मुश्किल वॾी वई आहे, छो त अॼु असां वटि विनर ना आहे, तीनों ही तकरीबन बराबर हैं। तो मैंने इसका एक खामोश आसान तरीका निकाला है। मैं इन तीनों से एक एक सवाल पूछूंगा, जिसने भी सवाल का आंसर नहीं दिया वो पीछे हो जाएगा, बाकी जो बचेंगे वो विनर है। तो पहले टीम ए मैं आपसे सवाल पूछता हूँ, तीनों ने एक एक सवाल मैंने सबसे पूछना है। फैसलाबाद का पुराना नाम क्या है? टीम ए नहीं आता, एक मिनट खामोश। टीम ए तीन तक गिनूंगा, एक दो तीन, ओके नहीं आता। टीम बी आपसे सवाल पूछूंगा, इस्लामाबाद कौन से सूबे में आता है?
इस्लामाबाद किसी सूबे,
सूबे में नहीं आता। बिल्कुल सही जवाब, आपने आगे बढ़ा दी अपना कदम। अगर अगर टीम सी जवाब नहीं देती तो आप विनर है। टीम सी खतरनाक सवाल है। इस्लामाबाद का पुराना नाम क्या है?
नहीं आता? चलो, फैसलाबाद का पुराना नाम नहीं आता। इस हवाले से टीम बी हमारी विनर है। फैसलाबाद का पुराना नाम लायलपुर है, इस्लामाबाद को सौदपुर कहा जाता था। टीम बी, आप आइए, अपना इनाम लीजिए।
ज़बरदस्त ज़बरदस्त।
ये एक स्पार्क की तरफ से खूबसूरत सा तोहफा जाएगा, सर्टिफिकेट्स भी जाएंगे। मोहम्मद अली,
आप पीछे पीछे से आते जाइएगा जी।
ये सर्टिफिकेट भी जाएगा, वो बाद में एक्सचेंज कर लेंगे। आप भी आते जाएं, सर्टिफिकेट लेते जाएं अपना। और वेल डन, आज बहुत ज़बरदस्त सा मुकाबला रहा है।
Thank you. अच्छा, टीम जो है और ये
ना ना ना, ये फर्स्ट पोजीशन के लिए।
हाँ, हाँ। ये सिर्फ फर्स्ट के लिए जी। आप यहाँ से आ जाए, पीछे से जी, बिल्कुल। हम्म,
ज़बरदस्त। और ये हमारी आज की एक और टीम।
ओके, ये थर्ड पे आ रहे हैं हमारे जब्बार।
जवाद। बहुत अच्छा मुकाबला रहा है आज का।
चलिए हाँ, ज़बरदस्त।
बैठे जी।
ऐं वाक़ई चइबो आहे त जेको आहे जंहिं तरीक़े सां असां पूरी कोशिशि कईसीं त सुठे खां सुठो करण जी कयूं प्रोग्राम, ऐं जेतिरी ॼाण असां पंहिंजा जेके मान वारा महिमान असांजा या असांजा घर भाती असां वटि आया ऐं ॾाढी ख़ूबसूरती सां, ख़ूबसूरत अंदाज़ सां, ऐं आउं लाज़मी हिकिड़ो मॉर्निंग शो कंदी आहियां, पर उन जे बावजूद बि मूंखे जंहिं तरीक़े सां हुननि ऐं चवंदा आहिनि न त इहो टीम वर्क कमु हूंदो आहे को बि, मूं बि पहिरीं पूरी पूरी कोशिशि कई आहे त जेतिरो सुठो थी सघे थो, जेतिरो सादगीअ सां ऐं ख़ूबसूरत अंदाज़ सां आउं करे सघां थी, मूं पूरी कोशिशि कई आहे। अगरि पोइ बि अगरि का ग़लती या को लफ़्ज़ वठण में, नालो वठण में मूंखां बेअदबी या ग़लति थी वियो आहे त आउं माफ़ीअ जी तलबगार आहियां। ऐं चवंदसि त तव्हांजो आउटपुट ईंदी त मूंखे अहसासु थींदो त छा अॻियां आउं इन टाइप जा प्रोग्राम करे सघां थी या नथी करे सघां। त इहो ऐं तव्हांखे बि चवंदसि त थैंक यू सो मच, तव्हां आया ऐं ॾाढो सुठो लॻो। लख थोरा तव्हांजा जो तव्हां टाइम कढी था अचो असां वटि, छो जे जॾहिं असांजो टीम वर्क गॾु थींदो आहे तॾहिं कमु थींदो आहे। सो यादि रखिजो त असांजे मौला मुश्किल अली कुशा जे, मौला अली मुश्किल अली कुशा जे पंहिंजो घराणो पंहिंजे दीन राह में लुटाए छॾियो, पंहिंजो पाण खे क़ुर्बान करे छॾियो। अहिड़ी क़ुर्बानी सिर्फ़ अहले बैत ई ॾेई सघे थो, अहिड़ी मिसाल सिर्फ़ अहले बैत ई करे ॾेखारे सघे थो, अहिड़ी मिसाल इहे ई प्यारा ॾेई सघनि था जिन जे नाले सां असांजी बख़्शिश आहे, जंहिंजे करे असांजी बख़्शिश आहे। त यादि रखिजो, जॾहिं बि मुश्किल में अचो, जॾहिं बि मुंहिंजो हिननि जी कहाणी, हिननि जी ज़िंदगीअ ते पढ़ी ॾिसजो, क़ुरान खणी उनजी मीनिंग पढ़जो, यकीन कयो तव्हांजी ज़िंदगी आसान बणिजी वेंदी, एॾी आसान बणिजी वेंदी जो तव्हांखे ज़रूरत ई कोन पवंदी कंहिंजे मशवरे जी, क़ुरान तव्हांखे ॿुधाईंदो त तोखे छा करिणो आहे। सो पंहिंजो ख़्यालु रखिजो, सुभाणे वरी मिलंदासीं। ऐं हमेशा वांगुरु चवंदी आहियां त शेयरिंग बि कयो ऐं वण बि पोखियो, छो जो पंहिंजी गाॾी पंहिंजे वण जे हेठां बीहारियो। सो Saira Ali Khan खे इजाज़त ॾींदा, अवैस रबानी खे इजाज़त ॾींदा। पाकिस्तान
ज़िंदाबाद।